तो शुरू करते हैं हम ecosystem स्ट्रक्चर एंड कंपोनेंट, ठीक है। कैसा कैसा ecosystem क्या होता है, ecosystem कैसे, तो ecosystem क्या होता है भैया? An ecosystem is a functional unit of nature where living organism interact with each other and with their physical environment. एक ecosystem क्या होगा? ecosystem ऐसा एंटिटी है, जैसे मान लो ये रूम है तो ये कमरा भी एक ecosystem है, यहाँ पे मच्छर भी है, यहाँ पे कुछ कीड़े मकोड़े अगर होंगे तो होंगे, कॉकरोचेस हो सकते हैं अगर घर आपका गंदा है, ठीक है। वो आपस में आपके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं और इस हैबिटेट, इस जगह के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो ये एक ecosystem है। कुछ भी ecosystem हो सकता है, ठीक है। जैसे समंदर एक ecosystem हो सकता है, जैसे कि एक बूंद पानी एक ecosystem हो सकता है। आपने छींका, आपका नेजल, अ, स्प्यूटम निकला, तो वो भी एक ecosystem है, ठीक है। अ ड्रॉप ऑफ water एक ecosystem है, एक्वेरियम एक ecosystem है। तो इस तरह से कुछ भी एक ecosystem हो सकता है जहां पे बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट का इंटरेक्शन हो रहा है। बायोटिक कंपोनेंट से मेरा मतलब है लिविंग कंपोनेंट, एबायोटिक कंपोनेंट से मतलब है मेरा नॉन लिविंग कंपोनेंट। तो इनके इंटरेक्शन पे जो पूरा एक जगह है उसको हम ecosystem कहते हैं, ठीक है। तो अगर पूरे ब्रह्मांड को देख लोगे, है ना, तो होल बायोस्फीयर जो है वो एक ग्लोबल ecosystem हो जाएगा। अर्थ आपका एक बायोस्फीयर हो गया, उसमें एक ग्लोबल ecosystem हो जाएगा, ठीक है। टर्म ecosystem दिया था एजी टैंसले ने, नीट 2016 में आया हुआ सवाल है, इसको आप लिख लीजिए। टर्म ecosystem दिया था एजी टैंसले ने, राइट राइट। चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं टाइप्स ऑफ ecosystem देखने का, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। तो अगर आप ecosystem की बात करेंगे तो ecosystem कैसा हो सकता है हमारा? टेरेस्ट्रियल ecosystem हो सकता है, एक्वाटिक ecosystem हो सकता है। ये दोनों नेचुरल ecosystem के एग्जाम्पल है। नेचुरल ecosystem ऐसा ecosystem है जो सेल्फ सस्टेनेबल है, है ना। जैसे मान लो कि एक पॉन्ड है या एक लेक है या एक रिवर है या एक ओशन है या एक, आ, कुछ भी ऐसा सिस्टम है, तो वो नेचुरल काम कर रहा है, उसमें ऐसा आपका सपोर्ट नहीं है कि मान लो मेरे गांव का पॉन्ड है, मैं 10 दिन गांव से चला गया तो मेरा पॉन्ड खत्म नहीं हो जाएगा, उसके एनिमल्स मर नहीं जाएंगे, बस उसके अंदर जो मछली है वो मर नहीं जाएगी। तो natural ecosystem self sustainable ecosystem होते हैं। सेल्फ सस्टेनेबल मतलब आर्टिफिशियल एनर्जी या आर्टिफिशियल रिसोर्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो ये टेरेस्ट्रियल और एक्वाटिक ecosystem जिसकी हम बात करें, जैसे फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, डेजर्ट जो है, ये नेचुरल ecosystem के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। नेचुरल ecosystem कैसा ecosystem होता है? नेचुरल ecosystem ऐसा ecosystem है जो सेल्फ सस्टेनेबल है, है ना। नेचुरल ecosystem ऐसा ecosystem है that is self sustainable, that is self सस्टेनेबल ecosystem जो है वो मेरा नेचुरल ecosystem है। मैनमेड ecosystem कैसा हो जाएगा, जैसे खेत आपका या जैसे एक्वेरियम आप देखो, तो अगर मान लो कि तुम हमारे पास एक्वेरियम है, तुम दो दिन घर से बाहर गया, तीन दिन घर से बाहर गया, तो मछली को खाना कौन देगा, है ना। तो उसमें कोई ना कोई तो चाहिए उस ecosystem को चलाने के लिए, that is called artificial ecosystem. तो नेचुरल ecosystem के अंदर आ जाएगा आपका फॉरेस्ट, लेक, पॉन्ड, रिवर, है ना, ये सब जो है आपका नेचुरल ecosystem का एग्जाम्पल आ जाएगा। अगर हम आर्टिफिशियल ecosystem की बात करेंगे तो इसमें एंथ्रोपोजेनिक एक्शन हो रहा है, मतलब इंसान की रिक्वायरमेंट है, इसमें इंसान की रिक्वायरमेंट है। जैसे आपका मान लो एक्वेरियम, ठीक है, क्रॉपलैंड, मान लो तुमने गन्ने की खेती की है तो तुम भाई फर्टिलाइजर भी डालते हो, तुम पानी भी डालते हो, तुम ध्यान रखते हो उसका, है ना। तो ये सब जो है ये आर्टिफिशियल ecosystem कह सकते हो, या इसको हम एंथ्रोपोजेनिक ecosystem कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं हम इसको? एंथ्रोपोजेनिक सिस्टम कह सकते हैं, ठीक है। तो ecosystem कैसा हुआ भैया? ecosystem मेरा दो तरह का है, नेचुरल ecosystem और मैनमेड या एंथ्रोपोजेनिक ecosystem या आर्टिफिशियल ecosystem. नेचुरल में क्या है, जो सेल्फ सस्टेनेबल है, आपकी मदद की रिक्वायरमेंट जिसमें नहीं है वो नेचुरल ecosystem हो गया। जहां पे आपकी मदद की रिक्वायरमेंट हो गई वो एंथ्रोपोजेनिक ecosystem या आर्टिफिशियल ecosystem हो गया। नेचुरल ecosystem सेल्फ सस्टेनेबल है, एंथ्रोपोजेनिक ecosystem सेल्फ सस्टेनेबल नहीं है। Example forest, river, estuaries, backwater, ये सब नेचुरल ecosystem है। बट अगर वही आप एक्वेरियम देख लें, क्रॉपलैंड देख लें, ये सब आर्टिफिशियल ecosystem का एग्जाम्पल है। क्लियर यहां तक? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? आगे बढ़े, चलो, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब आते हैं components of ecosystem देखते हैं। ecosystem में क्या-क्या कंपोनेंट्स है। तो दो कंपोनेंट्स होते हैं ecosystem के, एक तो एबायोटिक कंपोनेंट है, जैसे नॉन लिविंग थिंग, हवा, पानी, soil, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट है। और दूसरे होते हैं बायोटिक कंपोनेंट। बायोटिक कंपोनेंट क्या हो गया? लिविंग थिंग्स, कोई और इंटरेक्ट कर रहा है। मान लो कि तुम एक जंगल में रह रहे हो, ठीक है, तुम टार्जन द टार्जन हो, ठीक है, और तुम जंगल में रह रहे हो, तो तुम्हारे दो कंपोनेंट है जिससे तुम इंटरेक्ट कर रहे हो। एक तो एबायोटिक कंपोनेंट है, पेड़, सॉरी पेड़ बोल रहे हो, एक तो एबायोटिक कंपोनेंट है तुम्हारा क्या, वहां पे पानी जो बह रहा है, है ना, वहां का soil जो है, वहां पे बारिश कितनी हो रही है, वहां का टेम्परेचर कितना है, दैट इज एबायोटिक कंपोनेंट। उसके बाद शेर से भी तुम्हारा जो है हाई हेलो होगा, ठीक है, अलग बात है शेर खा जाएगा तुमको हाई हेलो करते करते, तो वो बायोटिक कंपोनेंट है ना, शेर, लेपर्ड या पेड़ से भी जो तुम्हारा, अ, इंटरेक्शन हो रहा है, that is the biotic component. तो कभी भी ecosystem का दो कंपोनेंट होता है, क्या? In an ecosystem biotic and abiotic component interact to make it a functional unit. तो चाहिए आइए इसको अच्छे से लिख लेते हैं डिटेल में कि क्या-क्या कंपोनेंट होता है ecosystem का।
चलिए, तो भैया क्या है सबसे पहला कि components of ecosystem लिखिए, ऑफ कैसा कैसा कंपोनेंट होता है हमारे ecosystem का। सबसे पहला, सबसे पहला जो कंपोनेंट है that is called abiotic component. कैसा कंपोनेंट है? ए बायोटिक कंपोनेंट, ठीक है। एबायोटिक कंपोनेंट मतलब नॉन लिविंग कंपोनेंट है, है ना, नॉन लिविंग कंपोनेंट। दूसरा हमने क्या देखा? दूसरा हमने देखा बायोटिक कंपोनेंट। दूसरा हमने देखा biotic component, that is living component. और यही दो आपके ecosystem को इफेक्ट करते हैं, यही दो आपके ecosystem को बनाते हैं। और बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स के बीच में जो इंटरेक्शन है वही ecosystem का functional unit बनाता है, ठीक है। तो क्या-क्या एबायोटिक कंपोनेंट्स हो सकते हैं आपके? तो पहला फैक्टर हो जाएगा क्लाइमेटिक फैक्टर, क्लाइमेट कैसा है, है ना, मौसम कैसा है, ठीक है। जैसे इसमें पानी, लाइट, विंड, ह्यूमिडिटी सब आ जाता है क्लाइमेटिक फैक्टर में, है ना। Water, लाइट, विंड, ह्यूमिडिटी, है ना, ये सब कौन से फैक्टर में आ जाएगा? ये सब आपके क्लाइमेटिक फैक्टर में। क्लाइमेट कैसा है, है ना, बोलते हैं ना कि भाई बारिश हो गई है ना, धूप बहुत ज्यादा निकल गया, तो ये सारे क्लाइमेटिक फैक्टर्स में आपके आ जाते हैं, ठीक है। दूसरा आते हैं इडेफिक फैक्टर, soil. दूसरा आते हैं एडेफिक फैक्टर में क्या आ गया बेटा? आपका soil आ गया, है ना, soil है ना, कैसा soil है, मिट्टी की क्वालिटी कैसे है। जैसे आपने देखा होगा एमपी में कॉटन ज्यादा उगता है क्योंकि ब्लैक soil है वहां पे, कहीं और शिमले में, शिमला में आलू ज्यादा उगता है, वहां ब्राउन soil है। तो depending on the quality of soil भी ecosystem आपका वेरी करता है। तो कंपोजिशन ऑफ soil या soil के प्रॉपर्टी पे आते हैं एडेफिक फैक्टर। Soil के फैक्टर, soil का कंपोजिशन कैसा है, water होल्डिंग कैपेसिटी कितनी है, कलर कैसा है, तो इसके बेसिस पे जो फिजिकल और केमिकल कंपोनेंट होते हैं, जैसे एसिडिक soil हो सकता है कहीं पे, तो जहां एसिडिक soil है वहां पे एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्रॉप होगा, जहां एल्कलाइन soil है वहां पे एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्रॉप होगा। तो उस तरह से भी ecosystem डिटरमाइन होता है और इसके फैक्टर को हम एडेफिक फैक्टर कहते हैं, ठीक है। तीसरा, तीसरा को हम कहते हैं टोपोग्राफिक फैक्टर, है ना, जैसे पहाड़ पे है, ऊपर है, नीचे है, है ना, तो तीसरा होता है टोपोग्राफिक Graphic factor. Topographic factor क्या हो बेटा? टोपोग्राफिक है ना, जैसे माउंटेन स्लोप हो सकता है या वैली हो सकता है, टोपोलॉजी, हाइट है ना, तो अलग अलग तरह का फीचर हो सकता है, ठीक है। तो टोपोग्राफिक फैक्टर क्या हो गया? प्लेन्स हो सकता है, माउंटेन्स हो सकता है, है ना, स्लोप हो सकता है। अब ये कभी हो सकता है रेन शैडो एरिया में पड़ गया, है ना, तो जहाँ रेन शैडो एरिया वहां पे अलग हिसाब किताब हो जाएगा, वहां पे बारिश कम होगी, बारिश कम होगी तो वहां पे वेजिटेशन अलग हो जाएगा, है ना। कहीं पे बहुत ऊंचा है तो बर्फ वहां पे ज्यादा हो गया, तो उसके कारण भी वेजिटेशन इफेक्ट करेगा, है ना। तो प्लेन्स, माउंटेन्स, स्लोप, वैली, ये सब जो है ये टोपोग्राफिक फैक्टर होते हैं। तो तुम्हारे एबायोटिक कंपोनेंट में क्या क्या आ गया? क्लाइमेटिक फैक्टर, एडेफिक फैक्टर और टोपोग्राफिक फैक्टर, ठीक है। बायोटिक कंपोनेंट में क्या क्या आ जाएगा भैया? बायोटिक कंपोनेंट अभी हम पढ़ेंगे डिटेल में, ठीक है। बायोटिक कंपोनेंट में आपका आ जाएगा प्रोड्यूसर जो बना रहा है, फिर उसके आ जाएगा प्राइमरी कंज्यूमर जो प्रोड्यूसर को खा रहा है, फिर आपका आ जाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर जो प्राइमरी कंज्यूमर को खा रहा होगा, फिर आपका आ जाएगा टर्शरी कंज्यूमर जो सेकेंडरी कंज्यूमर को खा रहा होगा, और सबको जो खा पाएगा उसको हम कह देंगे टॉप कार्निवोर। जैसे इंसान फूड चेन में सबसे ऊपर है, इंसान को कोई नहीं खा रहा। तो बोलोगे सर शेर, शहर में शेर आ गया तो शेर को तुम गोली मार दोगे, तो तुम top of the food chain पे हो, तुमको कोई नहीं खा रहा, ठीक है। तो जो top of the food chain पे होता है उसको हम टॉप कार्निवोर कहते हैं। अभी इस पर डिटेल में पढ़ेंगे, फूड चेन जब हम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा प्रोड्यूसर क्या है, प्राइमरी प्रोड्यूसर क्या है, सेकेंडरी प्रोड्यूसर क्या है, प्राइमरी कंज्यूमर क्या है, ये सब अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे जब आप अभी इकोलॉजिकल पिरामिड पढ़ोगे तो, ठीक है। यहां तक क्लियर? यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत जो समझ में नहीं आया, यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत जो समझ में नहीं आया एक बार बता दीजिए, ठीक है। समझ में आया बेटा? समझ में आ गया? क्लियर है यहां तक? चलो एक सेकंड को इसको, चलिए, बहुत अमेजिंग, बहुत अमेजिंग, बहुत अमेजिंग, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमने देखा बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट। तो भैया आइए देखिए, ठीक है। अच्छा एक और टर्म होता है, इस पे सवाल आया हुआ था नीट का, क्या?
Vertical distribution of different species occupying different level is called stratification. यही अलग अलग लेयर पे जो अलग अलग क्लियर कट डिस्ट्रीब्यूशन दिखता है उसको हम स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इस पे आया होता है। सपोज कि जैसे तुम अगर हर्ब्स देखोगे तो हर्ब्स देखोगे तो हर्ब्स क्या, घास फूस नीचे जमीन पे ऐसे गड़ा हुआ रहेगा, मतलब छोटा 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 छोटा, ठीक है। श्रब देखो तो श्रब थोड़ा ऊपर है, है ना, और ट्री देखोगे तो बड़ा है, तो डिस्टिंग्विश कर सकते हो, है ना। क्लियर कट वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, है ना। जैसे मान लो अगर घास है तो घास कितनी ऊंचा होगा, तो ऐसे ऐसे घास होगा यहाँ पे, ठीक है। श्रब्स होगा तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, है ना, और पेड़ होगा तो ऐसे बड़ा होगा। तो आपको क्लियर कट वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन दिख रहा है, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन दिख रहा है, तो इसको हम कहते हैं स्ट्रेटिफिकेशन, ठीक है। याद रखिएगा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में स्ट्रेटिफिकेशन बहुत क्लियरली विजिबल है, ठीक है, क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में जाओगे तो देखोगे ना कि बड़े-बड़े पेड़ हैं, ठीक है, फिर उसके बाद श्रब छोटे-छोटे हैं और नीचे घास वास होगा, ठीक है। तो stratification is, is clearly visible in tropical rain forest, ठीक है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में स्ट्रेटिफिकेशन आपको बिल्कुल क्लियर दिखता है। तो सबसे बॉटम स्ट्रेटा, सेकंड लेयर और ऊपर वाला स्ट्रेटा, ठीक है। तो इस वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन को हम स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं। समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। स्ट्रेटिफिकेशन के फायदे क्या हैं? स्ट्रेटिफिकेशन होने से क्या होता है कि स्ट्रेटिफिकेशन होने से अलग-अलग बंटवारा कर दोगे, बंटवारा कर दोगे तो कंपटीशन कम हो जाएगा। अगर मान लो कि एक पेड़ है, पेड़ ऊपर चला गया तो ऊपर चला गया तो पहले सनलाइट ले लेगा, श्रब है थोड़ा नीचे है तो कंपीट नहीं कर रहा ना भाई, उनका अलग-अलग लेयर है ना, तो उस तरह से कंपटीशन रिड्यूस करने में स्ट्रेटिफिकेशन हेल्प करता है। एग्जाम्पल देखो, जैसे सपोज मान लो कि एक लिजर्ड है, ठीक है, एक लिजर्ड मान लो पेड़ के नीचे वाले टहनी से शिकार कर रहा है और एक लिजर्ड है पेड़ के ऊपर वाले टहनी पे शिकार कर रहा है। तो डिफरेंस के कारण क्या हुआ, इन दोनों का डिफरेंस है, मतलब रिसोर्स पार्टीशनिंग कर दिया हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। तो रिसोर्स पार्टीशनिंग होने से क्या हुआ, इन दोनों के बीच का कंपटीशन कम हो गया, है ना। रिसोर्स पार्टीशनिंग होने से क्या हुआ, इन दोनों के बीच का कंपटीशन कम हो गया। तो यही यहाँ पे किया है कि competition for food including arthropods और insects is reduced among different species of lizard. तो है ना, तो ये अलग-अलग कर दिया इसने कि जैसे मान लो कि अगर शेडी ब्रांच के लिए है तो इंसोटिलिस और डिस्टिंकस जो है ये सनी प्लेस में रह रहा है, तो डिस्ट्रीब्यूशन कर लिया, बंटवारा अलग-अलग कर लिया। वैसे ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है तो not in NCERT and it is not important, ठीक है, not in NCERT and is not important, ठीक है, टेंशन लेने की जरूरत आपको।
ठीक है, नाम आपको नहीं जानना, बस आपको समझना था, समझने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल बता दिया। ठीक, क्लियर। चलिए अब आते हैं कैसा कैसा एक ecosystem, एक एग्जाम्पल ecosystem का ले लेते हैं, एक्वाटिक ecosystem का, दैट इज पॉन्ड। ठीक है, कैसा pond ecosystem हो सकता है भैया? एक्वाटिक ecosystem देखो, पॉन्ड क्या है? एक लेक, लेक या पॉन्ड कह लो। ठीक है, स्ट्रेटिफिकेशन ऑफ लेक हमने पिछले क्लास में किया था, है ना। क्या क्या किया था स्ट्रेटिफिकेशन ऑफ लेक में? हमने देखा था कि तीन रीजन होते हैं इनके, है ना। पहला रीजन होता है यहाँ वाला जो एकदम एज पे है, जिसको हम कहते हैं लिटोरल। सरफेस ऑफ water पे जो रीजन है उसको हम कहते हैं लिम्नेटिक। जहां पे लिमिटेड सनलाइट जा रहा है उसको हम कहते हैं प्रोफंडल। और जो बिल्कुल जहां पे सनलाइट नहीं जा रहा, हो सकता है कोई गहरा पॉन्ड है जहां पे सनलाइट नहीं पहुंच पा रहा, तो उसको हम कहते हैं, उसको हम कहते हैं बेंथिक रीजन, है ना। यह हमने स्ट्रेटिफिकेशन ऑफ लेक कल की क्लास में किया था, है ना, स्ट्रेटिफिकेशन ऑफ लेक किया था। बहुत अच्छे, ठीक है। आइए pond ecosystem को देखते हैं। पॉन्ड है ना, पॉन्ड एक छोटा सा गांव में तुम देखते हो कि पॉन्ड होता होगा, ठीक है। तो क्या है भैया, pond is a shallow simple self sustainable water body. Again it is an example of natural ecosystem, इसलिए ये सेल्फ सस्टेनेबल है। एंड सब कंपोनेंट है इसके पास। कौन कौन सा कंपोनेंट है देखो भैया, मैंने बोला था फैक्टर क्या होता था, एबायोटिक फैक्टर और बायोटिक फैक्टर दोनों बोला था। तो एबायोटिक फैक्टर में देखो क्लाइमेटिक कंडीशन, सनलाइट आ रहा है, टेम्परेचर आ रहा है, और कितना डे लेंथ है, वो कंपोनेंट हो गया। दूसरा water और soil, soil आ गया एडाफिक कंपोनेंट में, ठीक है। अच्छा, बायोटिक कंपोनेंट में क्या क्या आ जाएगा? ऑटोट्रॉपिक कंपोनेंट जो खाना बना रहा है, ठीक है, प्रोड्यूसर है जो, तो प्रोड्यूसर में फाइटोप्लैंक्टन आ गया, ग्रीन एल्गे आ गया, फिर उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर आ गया जू प्लैंक्टन, ठीक है, और सेकेंडरी कंज्यूमर में मछली आ जाएगी अगर मछली है उस पॉन्ड में तो, ठीक है। और उसके बाद लास्ट में डिकम्पोजर आ गया, डिकम्पोजर इज फंगाई या बैक्टीरिया। तो ये सारे कंपोनेंट्स इसमें आ जाते हैं, ठीक है। तो एबायोटिक कंपोनेंट में आपका आ गया क्लाइमेटिक फैक्टर मैंने बताया था, एडेफिक फैक्टर मैंने आपको बताया था, एंड टोपोग्राफिक फैक्टर। अब तो डिपेंड करता है ना, लेक मान लो पहाड़ पे है, है ना, मंडी में है, ठीक है, मंडी में एक लेक है, लेक पारासर, तो अब वहाँ क्या है, वहाँ ठंडी रहेगा, तो वहाँ पे उस तरह का वेजिटेशन ग्रो करेगा या वहाँ पे उस तरह की मछलियाँ रहेंगी। वही लेक मान लो कहीं कन्याकुमारी में है या कहीं गर्म जगह पे है, है ना, तो वैसा लेक वहाँ का वेजिटेशन वैसा हो जाएगा। कहीं मान लो कि सॉल्टी लेक है तो वो लेक वैसा हो जाएगा, है ना। तो डिपेंड करता है कैसा पॉन्ड और कैसा लेक है, उसके हिसाब से उसका एबायोटिक कंपोनेंट और बायोटिक कंपोनेंट डिटरमाइन हो जाता है, ठीक है।
समझ में आया बेटा? क्लियर है, क्लियर है। तो pond ecosystem में हमने देखा, एक तो हमने देखा क्लाइमेटिक कंडीशन और बाकी एबायोटिक कंडीशन। उसके बाद उसके बायोटिक कंपोनेंट में क्या क्या हो गया, प्रोड्यूसर हो गया, प्राइमरी कंज्यूमर हो गया, सेकेंडरी कंज्यूमर हो गया, फाइनली कुछ नहीं बचा तो डिकम्पोजर हो गया। ठीक है, चलो बहुत अमेजिंग। तो ये देखो पॉन्ड देखो दिख रहा है कितना बढ़िया दिख रहा है ना। अब इसमें देखो, अब इसमें देखो तुमको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें प्रोड्यूसर क्या हो गया, प्रोड्यूसर एल्गे, ग्रीन एल्गे वगैरह प्रोड्यूसर हो जाएगा। देखो है ना, इसमें प्रोड्यूसर क्या हो गया, मान लो एल्गे हो गया या फाइटोप्लैंक्टन हो गया। अब फाइटोप्लैंक्टन को कौन खाएगा, प्राइमरी कंज्यूमर। तो प्राइमरी कंज्यूमर कौन सा हो जाएगा, जू प्लैंक्टन, है ना। जू प्लैंक्टन क्या हो जाएगा, प्राइमरी कंज्यूमर आ जाएगा या सेकेंडरी प्रोड्यूसर हो जाएगा। ठीक है, प्राइमरी कंज्यूमर को फिर खाया सेकेंडरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर कौन हो जाएगा मेरा बेटा यहाँ पे, छोटू फिश, यहाँ लार्ज फिश है नहीं तो मान लो स्मॉल फिश जो है ये तुम्हारा सेकेंडरी कंज्यूमर हो जाएगा। ठीक है, अब फिश को कौन खा रहा है, ये बगुला खा रहा है, तो बगुला क्या हो जाएगा, ये तुम्हारा इसका टॉप कार्निवोर हो जाएगा। बगुला क्या हो जाएगा, टॉप कार्निवोर हो जाएगा। मेढक क्या है, मेढक भी तुम्हारा क्या खा रहा है, मेढक या तो कुछ इंसेक्ट खा रहा होगा, तो मेढक तुम्हारा सेकेंडरी कंज्यूमर होगा, या तो ये जू प्लैंक्टन खा रहा होगा या तो वो खा रहा होगा। अब मेढक को ये खा रहा है तो स्नेक भी तुम्हारा क्या हो गया, टॉप कार्निवोर। स्नेक भी तुम्हारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, टॉप कार्निवोर। समझ में आया बेटा, समझ में आया? तो ये तुम्हारा ऐसे डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है पॉन्ड के ecosystem का। क्लियर है, क्लियर है एवरीवन? चल आगे बढ़ते। तो यही बात वही का काम कर रहा है, सेम चीज कह रहा है कि प्रोड्यूसर कर रहा है, पूरा साइकिल है, है ना। Producer, primary consumer, secondary consumer, top carnivore. और टॉप कार्निवोर जब मर गया या ये सब जो मर गया तो ये जब भी मरेंगे तो इसका डिकम्पोजिशन हो जाएगा और ये ecosystem में मिल जाएगा। ठीक है, इसका डिकम्पोजिशन हो जाएगा और ये जाके वापस अपने ecosystem में मिल जाएगा। क्लियर? क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए आइए अब आते हैं हम फंक्शंस ऑफ ecosystem पे, क्या क्या आपके ecosystem का फंक्शन। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अब यहां से स्टार्ट होता है। अभी तक तो बहुत बेसिक्स हमने किया, यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, है ना। What is बगुला? बगुला बेटा वही है ना, क्या क्रेन को कहते हैं, स्वान या क्रेन को बगुला कहते हैं, पता नहीं कहते होंगे, है ना। चल बहुत बढ़िया, आइए अब आते हैं, हम बात करते हैं basic components of functioning of an ecosystem. क्या क्या बेसिक कंपोनेंट है ecosystem के, क्या क्या है भैया? प्रोड्यूस, प्रोडक्टिविटी, कितना प्रोड्यूस कर रहा है, डिकम्पोजिशन, energy flow and nutrient cycling. अब इसी चार को हम बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, इसी चार को हम बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, ठीक है। तो क्या क्या कंपोनेंट है इस ecosystem का? प्रोडक्टिविटी, कितना प्रोड्यूस कर रहा है, प्रोड्यूस, प्रोडक्शन के बाद डिकम्पोज हो जाएगा, उनका एनर्जी फ्लो कैसे हो रहा है, और साथ में न्यूट्रिएंट cycling, मतलब जो minerals हैं वो कैसे कहाँ कहाँ जा रहे हैं, ठीक है। ये चार चीज हम देखेंगे। चलिए आइए, तो सबसे पहले आते हैं प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं। सबसे पहले आते हैं प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं। आइए प्रोडक्टिविटी हम लोग लिख लेते हैं पहले थोड़ा डिटेल में, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको हम पहले लिख लेंगे, उसके बाद फिर एनसीईआरटी रिव्यू उसका देखेंगे, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी क्या होता है भैया, क्या होता है प्रोडक्टिविटी बेटा बताइए। प्रोडक्टिविटी कितना बायोमास आप प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको हम प्रोडक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। It is the amount of biomass produced by an ecosystem. किसी ecosystem का जितना बायोमास प्रोड्यूस हो रहा है, बायोमास से मतलब ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट प्रोड्यूस हो रहा है, उसको हम प्रोडक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। याद रखिएगा सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव, मोस्ट प्रोडक्टिव जहां पे सनलाइट ज्यादा होगा, ठीक है। तो मोस्ट प्रोडक्टिव में आपका ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट आ जाएगा, ठीक है। और लीस्ट प्रोडक्टिव की बात करोगे तो लीस्ट प्रोडक्टिव में आपका क्या आ जाएगा, जहां पे कुछ हिसाब किताब नहीं है बनने का, डेजर्ट जहां वेजिटेशन कम है, या जहां सनलाइट बहुत कम आ रहा है, डीप सी समंदर के गहराई में है ना, जो आपका डीप बेंथिक रीजन है, बेंथिक रीजन है, वहां पे प्रोडक्शन कम होगा। क्लियर? ठीक है, प्रोडक्टिविटी हो गया, ठीक। प्रोडक्टिविटी किस किस तरह की प्रोडक्टिविटी हो सकती है? तो प्रोडक्टिविटी के टाइप है, सबसे पहले हम बात करते हैं that is called primary productivity. बहुत इंपॉर्टेंट, अब ध्यान से सुनना, अब यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या? प्रोड्यूसर जितना बायोमास प्रोड्यूस कर रहा है उसको हम प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। तो the amount of biomass produce by producers is called primary productivity. लिखिए amount of, of biomass used, produce, sorry, produced by producers is primary productivity. कहां से आएगा? मेजर सोर्स जो होगा फोटोसिंथेसिस होगा, है ना। इसका मेजर सोर्स क्या होगा? फोटोसिंथेसिस होगा, है ना, राइट। इसका मेजर सोर्स क्या होगा? मेजर सोर्स जो है फोटोसिंथेसिस होगा, ठीक है, प्रोड्यूस बाय प्लांट्स, ठीक। अच्छा, फोटोसिंथेसिस का मेजर सोर्स होगा, बहुत अच्छी बात है। एक्सप्रेस कैसे करते हैं? Expressed in terms of gram per metre square per year, ठीक है। कितना ग्राम पर मीटर स्क्वायर एक साल में प्रोड्यूस हो रहा है, इसको हम प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी दो तरह का होता है, प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी दो तरह का होता है। कैसा कैसा होता है ब्रो? एक होता है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और एक होता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी की अगर आप बात करेंगे तो it is of two types. कैसा? ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और दूसरा आपका होता है that is net primary productivity. क्या होता है भैया नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और क्या होता है भैया gross primary productivity? Total biomass जो प्रोड्यूसर बनाया वो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हो गया, ठीक है। Total biomass, total biomass produced by producers during photosynthesis क्या हो गया बेटा? इसको हम क्या देंगे? ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, ठीक है। इसको हम क्या देंगे? Gross primary productivity. बट क्या एक प्लांट जितना बायोमास प्रोड्यूस किया उतना ही दे देगा? इतना दानवीर है क्या प्लांट? नहीं भैया, सबकी अपनी अपनी जरूरतें हैं, प्लांट की भी अपनी जरूरत है। तो एक और चीज है कि अगर हम gross primary productivity minus respiratory loss करें, रेस्पिरेटरी लॉस मतलब amount of biomass that was utilized by the plant, इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी मेरा क्या हुआ बेटा? GPP minus R is net primary productivity. तो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का अगर डेफिनेशन लिखोगे तो amount of biomass produced by producer which is available for primary consumer, ठीक है। तो amount of biomass available for primary consumer is called net primary productivity. किसी को दिक्कत है? किसी को कोई दिक्कत है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में? किसी को दिक्कत है, हाँ या नहीं, एक बार बताइए, कमेंट सेक्शन में दिखाइए। किसी को दिक्कत है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में? क्लियर है? बहुत क्लियर। जितना प्रोड्यूस कर रहा था producer, that is gross primary productivity. Respiration के बाद प्रोड्यूसर के पास जितना बचा, that is net primary productivity. बहुत अमेजिंग, बहुत बढ़िया। आइए एनसीईआरटी एनसीईआरटी माता के चरण देख लें, क्या एनसीईआरटी माता बोल रही है। तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या हुआ बेटा? Amount of biomass produced by per during photosynthesis, ठीक है, ग्राम पर मीटर स्क्वायर या किलो कैलोरी। कैलोरी अगर एनर्जी के फॉर्म में देख रहे हैं तो किलो कैलोरी लेंगे, ठीक है, पर मीटर स्क्वायर पर ईयर या ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर, दोनों पे सवाल आया हुआ है, ठीक है। तो ये एनुअल प्रोडक्टिविटी हम ऐसे निकालते हैं, ठीक। चलिए, तो हमने देखा दो तरह का primary productivity, gross primary productivity और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। देखो एआईपीएमटी का सवाल भी आया हुआ है, ठीक है। तो rate of production of organic matter during photosynthesis is called gross primary productivity. Available biomass for consumption to heterotrophs is net primary productivity. तो net primary productivity is gross primary productivity minus R. Clear है? देख लो कैसे हमने पीवाईक्यू टैग भी किया आपके लिए, मतलब एनसीईआरटी को इतना सिंप्लीफाई कर दिया आपके लिए कि आपको लोड लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो primary productivity of different ecosystem differs on the following factors. किस किस फैक्टर पे डिफर करेगा प्रोडक्टिविटी, तो किस पे डिपेंड करेगा? सनलाइट, पानी कितना है, soil का प्रेसिपिटेशन कितना है, एसिडिक soil है या अल्कलाइन soil है। तो भैया पहला तो प्लांट स्पीसीज कौन कौन से एरिया में है, अगर मान लो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के प्लांट हैं तो प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होगा, ऐसे घास फूस है तो प्रोडक्टिविटी कम होगा, राइट। दूसरा इन्वायरमेंटल फैक्टर आ गया, अगेन टेम्परेचर, लाइट, ये सब सारे फैक्टर्स डिटरमाइन करेंगे कि कितनी प्रोडक्टिविटी होगी। फिर न्यूट्रिएंट जितने ज़्यादा अवेलेबल होंगे प्रोडक्टिविटी उतनी ज़्यादा होगी। And photosynthetic capacity of plant, plant कितना ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करा रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये हमने कर लिया था NPP is equal to GPP minus R, ठीक है। तो ये हो गया प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। दूसरे तरह का प्रोडक्टिविटी होता है उसको हम कहते हैं सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। अभी तो हमने देखा प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, अब प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के बाद जो प्रोडक्टिविटी होता है उसको हम सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। तो देखो मान लो मेरे पास घास था, ठीक है, तो घास जो प्रोड्यूस किया, क्या प्रोड्यूस किया, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। अब इसको किसी बकरी ने खा लिया, बकरी है, ठीक है, गधा बकरी जो समझ लो, ठीक है, अगर मान लो इसको किसी बकरी ने खा लिया, ठीक है, तो ये अब इसका जो प्रोडक्शन है, मान लो बकरी पकड़ते हैं, ठीक है, बकरी, क्योंकि बकरी का मीट तुम खा सकते हो, ठीक है, तो इसका, इसने जो बायोमास प्रोड्यूस किया ये आपका सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी है। इसने जो बायोमास प्रोड्यूस किया ये आपका क्या है, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी है। गॉट it, समझ में आया? तो कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर को जो बायोमास प्रोड्यूस कर रहा है दैट इज सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। तो देखिए, तो लिखिए the rate of formation of new organic matter by consumer is called secondary productivity, ठीक है, is called secondary productivity. Clear है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बहुत अच्छा, ठीक है। एक और चीज इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि द इंटायर बायोस्फीयर का जो एनुअल प्रोडक्टिविटी है दैट इज 170 बिलियन टन्स ऑफ ऑर्गेनिक मैटर। हमेशा हम ड्राई वेट लेते हैं बायोमास के लिए, वेट वेट इसलिए नहीं लेते हैं क्योंकि पानी का अमाउंट वेरी कर सकता है, इसलिए हम एक्यूरेसी के लिए जब भी बायोमास मेजर करते हैं हम ड्राई वेट लेते हैं। ड्राई वेट मतलब हम उसका पानी सुखा देते हैं तो हमको एग्जैक्ट ऑर्गेनिक मैटर पता चल जाता है, ठीक है। Despite comprising 70% of the earth area, ocean का जो पॉपुलेशन, ये एनुअल प्रोडक्टिविटी है दैट इज 55 बिलियन टन। क्यों? क्योंकि ओशन का बहुत एरिया में सनलाइट नहीं पहुंचता, सनलाइट नहीं पहुंचता तो प्रोडक्टिविटी कम होता है। तो लिख लो बेटा, 170 बिलियन टन है टोटल बायोस्फीयर का, ओशन का है 55 बिलियन टन। दोनों पे सवाल आया है, वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों पे सवाल आया है, वेरी इंपॉर्टेंट।
ठीक है, तो हम लोग एक रिकैप कर लेते हैं। हमने देखा प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या है भैया, प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो प्रोड्यूसर बायोमास जनरेट कर रहा है। उसके बाद हमने देखा सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी क्या हो रहा था, प्रोड्यूसर को खाने के बाद जो मेरा प्राइमरी कंज्यूमर बायोमास जनरेट कर रहा है उसको हम सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। तो organic matter produce by consumer is secondary productivity. Clear है? प्रोडक्टिविटी समझ में आ गई सबको? किसी को दिक्कत? किसी को दिक्कत? किसी को दिक्कत? किसी को दिक्कत? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। क्यों ओशन में लो प्रोडक्टिविटी होता है, इसका रीजन बताओ। क्यों ओशन में लो प्रोडक्टिविटी होता है, इसका रीजन। पहला reason less amount of sunlight, और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है कि भैया जो न्यूट्रिएंट है वो कम है। कौन सा न्यूट्रिएंट कम है सबसे ज्यादा, जो बायोमास के लिए सबसे ज्यादा रिक्वायर्ड है, दैट इज नाइट्रोजन। ठीक है, तो यहां पे लिख लीजिएगा मोस्ट लिमिटिंग न्यूट्रिएंट जो है इसका, that is nitrogen. Nutrient is clear है, क्लियर है। तो नाइट्रोजन और सनलाइट की कमी की वजह से ओशन का बायोमास प्रोडक्टिविटी कम होता है। ठीक है, ओशन का बायोमास प्रोडक्टिविटी कम होता है। चलो आगे बढ़ते, तो हमने प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी देख ली। ठीक, पहला था, पहला जो फैक्टर था हमने कंप्लीट कर लिया। अब आते हैं दूसरा, दैट इज डीकम्पोजिशन। दूसरा आते हैं दैट इज डीकम्पोजिशन। डीकम्पोज हो रहा है, प्रोड्यूस तो हो गया, अब आते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, दैट इज डीकम्पोजिशन। तो आइए पहले डीकम्पोजिशन समझ लेते हैं, फिर एनसीईआरटी माता के दर्शन कर लेंगे। ठीक है, डीकम्पोजिशन, ठीक है, आइए डीकम्पोजिशन की बात करें। डीकम्पोज, सड़ जाना, यही होता है ना डीकम्पोजिशन, है ना, यही होता है ना, सड़ जाने को डीकम्पोजिशन कहते हैं। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो जो आया है वो सड़ के वापस मिट्टी में मिल जाएगा, यही होता है ना डिकम्पोजिशन। तुम सपोज आए, तुमने अपनी पूरी जिंदगी जी ली, बहुत एनर्जी प्रोड्यूस किया, उसके बाद मर गए, मर गए तो तुम सड़ जाओगे, सड़ जाओगे फिर से तुम soil में मिल जाओगे और फिर से उसको प्लांट अपटेक कर देगा, तो वो साइकिल पूरा चलता जाता है। इसलिए decomposition becomes a very important parameter of any ecosystem. Ecosystem साफ रखने के लिए डिकम्पोजिशन होना बहुत जरूरी है। ecosystem को न्यूट्रिएंट मिलने के लिए डिकम्पोजिशन होना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो डिकम्पोजिशन क्या होगा भैया? डिकम्पोजिशन कंसर्न्स विथ क्या? Breakdown of complex organic matter, complex organic matter into simpler inorganic, ठीक है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर को सिंपल इनऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट कर देता है। इस प्रोसेस को हम डिकम्पोजिशन कहते हैं, ठीक है। बहुत बहुत तो आइए डिकम्पोजिशन का पूरा प्रोसेस होता है जिसपे सवाल आता है, सब्जेक्टिव सवाल भी आता है और ऑब्जेक्टिव सवाल भी आता है। तो कहानी सुनते हैं, ठीक है। चलिए एक स्टोरी टाइम, स्टोरी टाइम सुनते हैं, ठीक है। तो आइए आते हैं प्रोसेस ऑफ डिकम्पोजिशन। ध्यान से सुनो, स्टोरी टाइम है ना, प्रोसेस ऑफ डिकम्पो, ठीक है। क्राइम पेट्रोल देखते हो तुम लोग सब? क्राइम पेट्रोल देखते हो? तो भाई एक लौंडा था जिसका नाम था मिस्टर चिंटू, ठीक है। This is a guy, his name was, चलो इसको अगले पेज में बनाते हैं ना, थोड़ा स्टोरी टाइम अच्छे से। There was this guy, his name was mister Chintu. Mister दुखी इसलिए बनाया क्योंकि मरने वाला है, ठीक है। He was Chintu, ठीक है, बहुत अच्छी बात, ठीक है। मिस्टर चिंटू की बहुत अमीर था, ठीक है। तो मिस्टर चिंटू को किडनैप किया गया, बट मिस्टर चिंटू के घर वालों ने पैसे नहीं दिए, इसलिए मिस्टर चिंटू को मार दिया, ठीक है। तो मिस्टर चिंटू गॉट किडनैप्ड, फिरौती की रकम नहीं दे पाए मिस्टर चिंटू, तो उनको मार दिया गया, है ना। मिस्टर चिंटू को मार दिया गया। अब मारने के बाद क्या कर सकते हो भैया? लाश को ठिकाने लगा सकते हो, यही करोगे ना, लाश को ठिकाने लगा, समंदर में फेंक दिए, समंदर में नहीं फेंक सकते, समंदर में फेंकोगे वापस आ जाए, ठीक है। कभी मारना किसी को तो समंदर में मत फेंकना, हाँ हाँ ठीक है। तो या तो कर सकते हो जमीन में गाड़ दिए, ठीक है, या पत्थर बांध के पानी में गाड़ दिए, पानी में डाल दिए, यही दो चीज़ कर सकते हैं। तो लेट्स से कि क्रिमिनल था, क्रिमिनल ने इसको जमीन में गाड़ दिया। अच्छा एक राज का बात बताते हैं, कल को किसी का मर्डर करना तो एक राज का बात सीख लो, ठीक है। क्या इंपॉर्टेंट बात है कि भाई कि अगर कभी किसी को तुम लाश को ठिकाने लगाना है तो अगर गड्ढा खोद के लाश को डालोगे जमीन के नीचे, ठीक है, तो उससे बदबू तो बच जाएगा, बट डिकम्पोजिशन का रेट स्लो हो जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन कम मिलेगा, ऑक्सीजन कम मिलेगा तो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन स्लो हो जाता है, ठीक है। खैर चलो पूरा स्टोरी समझते हैं तो तुम लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। पहले तो क्या हुआ कि हमारा वाला जो लौंडा था, हमारा वाला जो किडनैपर था, ठीक है, बड़ा स्मार्ट था, बायो पढ़ा था, मुझसे ही बड़ा था बायो, ठीक है, तो ऑब्वियसली स्मार्ट होगा, तो उसने बायोलॉजी यूज़ किया यहाँ पे, ठीक है। नीट नहीं निकला तो क्या हुआ, कहीं ना कहीं जीवन में तो यूज़ करेगा ना। तो उसने गाड़ा नहीं, उसने ऐसे जंगल में जाके फेंक दिया कि ढूँढने में दिक्कत हो, ठीक है। तो मिस्टर चिंटू ऐसे जमीन पे पड़े हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले, सबसे पहला स्टेप जो होगा, सबसे पहला स्टेप होगा क्या कि अब इस पे डिट्रीटीवोर्स आएँगे, अर्थवॉर्म वर्थवॉर्म सब आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप होगा कि इसके लाश के टुकड़े होंगे। क्या होता है कि डेट्रीटीवोर्स आते हैं। डेट्रीटीवोर्स मतलब ड्राई लिटर पे जो फीड करते हैं, मतलब अब इसकी लाश सूखी हुई है, ठीक है, पड़ी हुई है ऐसे जंगल में, तो अब उस पर क्या होगा, अर्थवॉर्म वगैरह आएँगे और उसको छोटे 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 टुकड़े में तोड़ेंगे या फ्रैगमेंट में तोड़ेंगे। तो इसको हम कहते हैं फ्रैगमेंटेशन। तो लार्ज बॉडी को, लार्ज ऑर्गेनिक मास को, लार्ज ऑर्गेनिक मास को स्मॉल बिट्स में तोड़ना कौन करता है, डेट्रीटीवोर्स। प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, फ्रैगमेंटेशन। क्या कहते हैं, फ्रैगमेंटेशन। तो इसके लाश के छोटे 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 टुकड़े हो गए, इसके लाश के छोटे छोटे टुकड़े हो गए। मान लो ये ऐसे अलग हो गया, हाथ अलग, टांग अलग, मतलब ऐसे छोटे छोटे बहुत सारे टुकड़े हो गए, ठीक है। This process is called fragment. अब भाई मूवी, हिंदी मूवी देखो, लाश को ठिकाने ले जाते हैं, बारिश होती है एकदम खूब, है ना। तो अब क्या हुआ, अब क्या हुआ कि भैया अब इसके लाश पे ऐसे बारिश भी हो रही है, ऐसे गुमसाम अंधेरी रात है, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ बारिश हो रही है, ठीक है। तो भैया अब इसके कुछ कुछ minerals होंगे, कुछ इनऑर्गेनिक कंपोनेंट तो होंगे ना इसके। तो इसके जो इनऑर्गेनिक कंपोनेंट है वो जमीन के अंदर चले जाएँगे। इसके जो इनऑर्गेनिक कंपोनेंट है वो जमीन के अंदर चले जाएँगे, ठीक है, जमीन के अंदर नीचे की तरफ, बिल्कुल नीचे की तरफ चले जाएँगे। तो the second step is called, the second step is called leaching, ठीक है। तो जितने वाटर सॉल्युबल minerals थे वो जमीन के नीचे चले गए, वो जमीन के नीचे चले गए, ठीक है, वो जमीन के नीचे चले गए। तो क्या हुआ, the second step is called leaching, ठीक है।
ठीक, लीचिंग हो गया सेकंड, ठीक है। अच्छा, तीसरा, तीसरा क्या होगा, तीसरा क्या होगा, अब इस पे बैक्टीरिया है, बेचारे एकदम मतलब कीड़े मकोड़े की मौत मर रही है, ठीक है। तो अब इस पे बैक्टीरिया एक्शन, फंगल एक्शन वगैरह होगा, तो अब यहाँ पे डिकम्पोजर्स लगेंगे, ठीक है, जो ब्रेकडाउन करेंगे ऑर्गेनिक मैटर को सिंपलर इनऑर्गेनिक फॉर्म में। तो the third step would be catabolism. The third step will be catabolism, जहां पे डिकम्पोजर्स क्या करेंगे, इसको ब्रेकडाउन करेंगे सिंपलर फॉर्म में, सड़ेगा लाश, है ना, सड़ेगा लाश, तो दैट इज कॉल्ड डीकम्पोजिशन या कैटाबॉलिज्म। ब्रेकडाउन कर रहे हैं तो कैटाबॉलिज्म कौन कर रहा है, डीकम्पोजर कैटाबॉलिज्म का प्रोसेस कर रहा है, ठीक है। अब कैटाबॉलिज्म में दो पार्ट होगा, क्या याद है मैंने बोला कि बारिश हुआ, तो अब इस पे कुछ कुछ जो इसका लाश है उसके ऊपर मिट्टी आ गया ना, कीचड़ आ गया, मिट्टी आ गया, ठीक है। तो इसके लाश के ऊपर, इसके लाश के ऊपर थोड़ा मिट्टी का लेयर आ जाएगा, मतलब ये मिट्टी के साथ मिल जाएगा, है ना, तेरी मिट्टी में मिल जाऊँ गाना बैकग्राउंड में बज रहा है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं ह्यूमिफिकेशन, ठीक है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं ह्यूमिफिकेशन। अभी डिटेल में हम पढ़ेंगे ह्यूमिफिकेशन, ठीक है। तो ह्यूमिफिकेशन हमेशा याद रखना कि मैंने बोला था ना अभी कि मिट्टी में अगर गाड़ दोगे तो क्या हुआ, ऑक्सीजन कम हो गया, ऑक्सीजन कम होगा तो डिकम्पोजिशन का रेट स्लो हो जाएगा। तो जहां भी ह्यूमिफिकेशन होगा वहां पे डिकम्पोजिशन का रेट स्लो होगा, लाश थोड़ा स्लोली डिकम्पोज करेगा, तो जो कैटाबॉलिज्म का प्रोसेस है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा। एंड आखिरी स्टेप इज मिनरलाइजेशन। तो अब इसके जो minerals हैं वो soil में चले जाएंगे और soil में जाके बाद में दूसरे ऑर्गेनिज्म के काम आएंगे, ठीक है। समझ में आया? तो चिंटू की मृत्यु के वजह से आपको ये वाला टॉपिक समझ में आ गया। तो भगवान चिंटू की आत्मा को शांति दे, है ना, हाथ जोड़ के दो मिनट का मौन व्रत रख लीजिए चिंटू की आत्मा के लिए, ठीक है। चिंटू के only Chintu was lost in this experiment, ठीक है। तो चिंटू की कृपा से आपको ये वाला टॉपिक समझ में आया, समझ में आया सबको? चलिए इसको लिख लेते हैं। समझ में आया सबको? आया नहीं? चिंटू की दास्तान समझ में आई आप सबको? How to become a smart water बयान, है ना, दास्ताने चिंटू। चलो आइए, तो आइए पढ़ लेते हैं चिंटू के साथ क्या हुआ, इसका थोड़ा थीसिस भी बना लेते हैं, ठीक है। तो क्या क्या डिकम्पोजिशन का प्रोसेस था। सबसे पहला प्रोसेस था दैट इज कॉल्ड फ्रैगमेंटेशन।
of detritus. Detritus मतलब होता है ड्राई लिटर, सूख गया है ना, सूखा हुआ लाश या सूखा हुआ पत्ता, है ना। तो detritus that is dry litter, litter मतलब कचरा हुआ ना, है ना। तो फ्रेगमेंटेशन कैसे कैसे हुआ, तो it is done by detritivore on detritus, ठीक है। तो breakdown of, of detritus, breakdown of detritus into small fragments by detritivores, by detritivores is called fragmentation. क्या होगा एग्जाम्पल? इसका एग्जाम्पल आ जाएगा आपका अर्थवॉर्म, इसका एग्जाम्पल आ जाएगा आपका अर्थवॉर्म। क्लियर? दूसरा, दूसरा स्टेप क्या था? दूसरा स्टेप वाज लीचिंग। लीचिंग में क्या हुआ बेटा? लीचिंग में कि जो वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस थे वो जमीन के नीचे चले गए, ठीक है। तो part of water soluble nutrients substance in detritus कहां चला गया? जमीन के नीचे, जो मिलेगा नहीं आपको, जो अनअवेलेबल सॉल्ट की तरह रह जाएगा, ठीक है। तो soluble, water soluble substance in detritus goes down the soil horizon, ठीक है, and gets precipitated as unavailable, नहीं मिलेगा ये प्लांट को, है ना, बहुत नीचे चला जाता है जमीन में, एज अनअवेलेबल सॉल्ट, ठीक है। क्लियर यहां तक? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो गया, दैट इज लीचिंग। फ्रेगमेंटेशन हो गया, लीचिंग हो गया। तीसरा स्टेप हमने बोला था दैट इज कैटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म मैंने क्या बताया बेटा? कैटाबॉलिज्म ब्रेकडाउन, है ना, breakdown of detritus into simple organic form, inorganic form, ठीक है। तो it is carried out by saprophytic, जो डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म पे काम करता है ना, सैप्रोफिटिक bacteria and fungi, ठीक है। It is carried out by saprophytic bacteria and fungi. क्या कर रहा है ये, क्या कर रहा है? तो digestion of detritus into simple compounds, जिसको फर्दर हम एब्जॉर्ब कर सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा दिस प्रोसेस इज एरोबिक, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। दिस प्रोसेस इज एरोबिक, ठीक है। टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए, ह्यूमिडिटी ज्यादा होना चाहिए। तो अगर मान लो किसी का लाश तुम ऐसे, अ, अमेज़न के झाड़ियों में फेंक दिए, ठीक है, तो जल्दी सड़ जाएगा। वही किसी का लाश तुम जाके बर्फ पे छोड़ दिए तो भैया कम टेम्परेचर होगा, तो वहां पे लाश जल्दी नहीं सड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, कैटाबॉलिज्म से दो प्रोसेस और निकलेगा, पहला निकलेगा, अ, ह्यूमिफिकेशन और दूसरा निकलेगा मिनरलाइजेशन, ठीक है। ह्यूमिफिकेशन क्या होता है? ह्यूमिफिकेशन, डेट्रीटियस के साथ मिट्टी मिल गया तो एकदम ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया जिसको हम ह्यूमस कहते हैं, जो soil के न्यूट्रिएंट को बढ़ाता है, ठीक है। तो it is the process of, it is the process of decomposition, it is the process of decomposition of क्या? Decomposition of detritus to form humus, ठीक है, इसको हम कहते हैं ह्यूमिफिकेशन, ठीक है। क्या होता है ह्यूमस? तो humus is a dark colloidal substance, dark coloured, colloidal, dark coloured soil substance found in the top soil, ऊपर वाले रीजन होगा, ठीक है। याद रखिएगा it is resistant to microbial action, मतलब जो डिकम्पोजिशन का रेट है उसको स्लो डाउन करेगा, ठीक है। It is resistant to microbial action and slows down the rate of decomposition. It slows down the rate of decomposition, ठीक है। It slows down the rate of decomposition, ठीक है। हाँ ठीक है, अमॉर्फस भी होगा, पाउडरी टाइप का होता है ना, अमॉर्फस भी होगा, एनसीईआरटी लाइन, ठीक है। क्लियर क्लियर क्लियर, ठीक है। याद रखिएगा इट इज स्लाइटली एसिडिक, ठीक है, it is slightly acidic and acts as a reservoir of nutrient. सोचो ना, मान लो अगर सारा डिकम्पोजिशन एक साल का एक साथ हो जाएगा तो बाद में खत्म हो जाएगा ना, तो रिजर्वायर की तरह रखता है, धीरे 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 डिकम्पोजिशन कराता है और soil के न्यूट्रिएंट को बरकरार रखता है, बरकरार रखता है, ठीक है। तो it is slightly acidic and acts as a reservoir of nutrient, ठीक है। It is slightly acidic and acts as a reservoir of nutrient, ठीक है। चलिए last step, that is mineralization. Last step mineralization क्या होगा बेटा? मिनरलाइजेशन क्या होगा? फॉर्मेशन ऑफ minerals को मिनरलाइजेशन कह सकते हैं, ठीक है। तो release of inorganic substance from organic matter, from organic matter during the process of humification. ये अवेलेबल होगा, ठीक है, ये अवेलेबल होगा दूसरे प्लांट के लिए जो soil में ग्रो कर रहे हैं, ठीक है, दूसरे प्लांट के लिए जो soil में ग्रो कर रहे हैं। क्लियर?
क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। एक बार एनसीईआरटी माता के चरण पे चले और देखें एनसीईआरटी माता क्या कहती है, ठीक है। तो आइए, तो क्या भैया, it is the breakdown of complex organic matter into inorganic substances by action of decomposer, इसको हम डिकम्पोजिशन कहते हैं। मैंने बोला it is an oxygen requiring process, ये भी बात हमने कर ली, ठीक है। सबसे पहला चीज क्या है, ड्राई लिटर जो है उसको हम डेट्रीटस कहते हैं। ड्राई लिटर जो सड़ने के लिए रुका हुआ है उसको हम डेट्रीटस कहते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या है, that is fragmentation, that is the breakdown of detritus. Earthworm detritivores होते हैं, ठीक है। उसके बाद water soluble inorganic material precipitate as unaccessible salt, इसको हम लीचिंग कहते हैं। फिर degradation of detritus into simple inorganic substance by bacteria and fungi, इसको हम कैटाबॉलिज्म कहते हैं, ठीक है। और याद रखिएगा the above three process occurs at the same time, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, याद रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। द अबव थ्री प्रोसेस, ऐसा नहीं कि पहले फ्रेगमेंटेशन होगा फिर लीचिंग होगा फिर कैटाबॉलिज्म होगा, जैसे फ्रेगमेंटेशन होते जा रहा है उसी पे डिकम्पोजिशन काम करते जा रहा है, डिकम्पोजर्स काम करते जाता है। तो फ्रेगमेंटेशन, लीचिंग और कैटाबॉलिज्म साथ टाइम पे होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या है, humification, accumulation of dark amorphous substance in soil is called humus. Humus is resistance to microbial action and decompose at a slow rate, ठीक है। तो इससे क्या होता है, soil का न्यूट्रिशन प्रिजर्व होकर रह जाता है। And last is mineralization, that is the release of inorganic nutrients by humus is called mineralization. एकदम टेबल के फॉर्म में है। सवाल क्या आया, टैग्ड है, क्या मैंने एनसीईआरटी से कुछ मिस आउट किया? नहीं। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर, बढ़िया, ठीक है। अब कौन कौन सा फैक्टर डिकम्पोजिशन को अफेक्ट करता है, ठीक है। तो there are various factor that affect the decomposition process. कौन कौन सा? पहला केमिकल कंपोजिशन ऑफ डेट्रीटस। अगर बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है, इस पे पीवाईक्यू आया हुआ है, देखो मार्क भी किया हुआ है, ठीक है। तो decomposition rate is slower if the detritus is rich in lignin and chitin. अगर लिग्निन और काइटिन ज्यादा है तो डिकम्पोजिशन का रेट स्लो होगा। तो लकड़ी को कभी डिकम्पोज, डिकम्पोज करने में टाइम ज्यादा लगता है, है ना। एकदम अगर मान लो लॉग ऑफ वुड है तो उसको डिकम्पोज करने में टाइम ज्यादा होता है, क्यों? क्योंकि उसमें लिग्निन ज्यादा है, ठीक है। दूसरा, the rate is quicker if the detritus is rich in nitrogen and water soluble substances. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पीवाईक्यू में आया हुआ है। तो अगर लिग्निन और काइटिन का सामान का बना है तो डिकम्पोजिशन रेट स्लो होगा, अगर नाइट्रोजन कंपाउंड का बना हुआ है तो डिकम्पोजिशन रेट ज्यादा होगा। तो हमारे बॉडी का प्लांट के कंपैरिजन में डिकम्पोजिशन जल्दी हो जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। दूसरा मैंने क्लाइमेटिक कंडीशन बताया था, मॉइस्ट environment और वार्म टेम्परेचर है तो डिकम्पोजिशन रेट ज्यादा होगा, लो टेम्परेचर और एनेरोबिक कंडीशन है तो डिकम्पोजिशन रेट कम होगा। अगर ऑक्सीजन कम है तो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन कम होगा। क्लियर? सब क्लियर? एकदम क्लियर, एकदम क्लियर, एकदम क्लियर, मक्खन क्लियर कैसा नो? ठीक है, मक्खन क्लियर एकदम? तो हमने प्रोडक्शन देख लिया, हमने डिकम्पोजिशन देख लिया। चलिए आगे बढ़, तो यही वाला था आपका, देखो ठीक है, ठीक है। हमने देखा था क्या कि ट्री ग्रो किया, ट्री का पत्ता गिरा, पत्ता को पहले डेट्रीटिवोर खाया, ठीक है, डेट्रीटिवोर के बाद इसका लीचिंग हो गया, चला गया, उसके बाद इसका डिकम्पोजिशन हुआ, डिकम्पोजिशन के बाद फिर से soil में गया, ह्यूमिफिकेशन और, अ, मिनरलाइजेशन से, और उसके बाद फिर से वापस प्रोड्यूसर के पास आ गया। चलिए बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आते हैं एनर्जी फ्लो की बात करते हैं। एनर्जी फ्लो कैसे कैसे होता है, आइए आइए लिखे पहले एनर्जी फ्लो, उसके बाद हम लोग देख भी लेंगे कैसे कैसे एनर्जी फ्लो होता है। अभी यहाँ पे आप पिरामिड वगैरह पढ़ेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, ठीक है। बस ये एल्टोनियन पिरामिड वाला जो पार्ट है वो इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा इसमें, ठीक है, बाकी सब तो रट्टाफिकेशन ही है, ठीक है। तो एनर्जी फ्लो की बात करेंगे, एनर्जी फ्लो कैसे कैसे एनर्जी फ्लो होता है। तो भैया सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है? सूरज, सन, है ना। तो भैया अगर हम बात करें इंसिडेंट सोलर रेडिएशन की, तो इंसिडेंट सोलर रेडिएशन में सिर्फ 50% of incident solar radiation is power, याद रखिए। तो एक तो आ गया फोटो सिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन, क्या कहते हैं इसको बेटा? इसको हम कहते हैं पार, इसको हम कहते हैं, ठीक है। अब ये जो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन है या पार है, ये 50% ऑफ इंसिडेंट सोलर रेडिएशन होता है। ये 50% ऑफ इंसिडेंट सोलर रेडिएशन होता है, ठीक है। बाकी जो 50% क्या है, it is absorbed by gases and वगैरह वगैरह सब कुछ, ठीक है। ये आपको नहीं मिलता, ये स्कैटर्ड हो जाता है, ठीक है। It is scattered in the atmosphere. तो बाकी जो प्रोसेस है it is scattered in the atmosphere, ठीक है। ये आपके लिए अवेलेबल नहीं रहता, ये प्लांट के लिए अवेलेबल नहीं रहता, ठीक है। अब इस 50% का, इस 50% का या इस पार का, इस 50% का दो से दस परसेंट जो है is absorbed by plants for photosynthesis, याद रखिएगा, ठीक है। तो अगर हम पूछे पार का 50% is absorbed by plant, पार का दो से दस percent is absorbed by plant and incident light का एक से पांच percent is absorbed by plant, हमेशा सवाल आता है, ठीक है। तो याद रखिएगा plant utilise two to ten percent of power and one to five percent of incident light. Confuse कर जाते हैं लोग, है ना, क्योंकि पार का टू से टेन परसेंट ले रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा plant utilises two to ten percent of power and one to five percent of incident light. Clear है? क्लियर है? क्लियर है? ठीक, चलो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्लो ऑफ एनर्जी देखो क्या क्या है। तो the only energy source for all ecosystem except deep sea. Deep sea में क्या है, वहां पे कीमोऑटोट्रॉफ्स जो है वो सोर्स ऑफ एनर्जी होंगे, ठीक है, is sun and its radiation, ठीक है। तो less than fifty percent of total incident radiation is known as power, AIPMT का क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है। Ecosystem follow second law of thermodynamics पढ़ा है आपने। Constant supply of energy is required for ecosystem to synthesize. तो वो एनर्जी कहां से आ रहा है? एनर्जी आ रहा है सन से, ठीक है। तो solar energy is fixed by plants to synthesize food. Plant captures two to ten percent of power which is important for maintenance of the whole living world, ठीक है। तो two to ten percent of power and one to five percent of incident light. Two to ten percent of power and one to five percent of incident light is captured by. बहुत अच्छा, क्लियर है यहां तक? क्लियर है यहां तक? क्लियर है यहां तक? चलिए अब आते हैं ecosystem के कंपोनेंट्स पे देखते हैं, जो बायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है। अब यहां पे आ गया हम बायोटिक, ठीक है। चलिए अब यहीं से आपका फूड चेन वगैरह सब पूरा शुरू होगा। अभी बहुत ध्यान से आप पढ़ना है, आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है? हाँ, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं।
चलिए आइए, तो क्या क्या कंपोनेंट्स है ecosystem के हमारे? एक हो गया प्रोड्यूसर, दैट इज ऑटोट्रॉप्स, दूसरा हो गया कंज्यूमर, दैट इज हेटेरोट्रॉप्स। ठीक है, प्रोड्यूसर्स क्या है भैया? जो अपना खाना खुद से बना रहे हैं। कंज्यूमर्स क्या है? जो प्रोड्यूसर के खाने को खा रहे हैं। ठीक है, तो इस पे आपके पूरे पिरामिड्स वगैरह आएंगे। अब ध्यान से सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं जिसको बिल्कुल ध्यान से आपको पढ़ना है, फूड चेन। ठीक है, फूड चेन और इकोलॉजिकल पिरामिड एकदम बिल्कुल लिख के पढ़ना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत बहुत सवाल आता है इस पर। ठीक है, ये थोड़ा टाइम लेगा लेकिन ये हमको करना है। ठीक है, आइए तो हम लोग करेंगे डिटेल में। लिखो, कॉपी निकालो, कॉपी पे लिखो, ये फूड चेन मुझे अच्छे से पढ़ाना है आपको। ठीक है, उसके बाद सब कुछ छोटा है, उसके बाद कुछ नहीं है। ठीक है, उसके बाद कोई भी इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। ये फूड चेन और इकोलॉजिकल पिरामिड जो समझने वाली चीज है, उसके बाद फिर रट्टाफिकेशन हम लोग भाग लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले फूड चेन की बात करते हैं। तो हमने देखा था producer, primary consumer, secondary consumer, top carnivore. Producer, primary consumer, secondary consumer और टॉप कार्निवोर हमने देखा था। ठीक है, चलो ठीक, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। चलो आइए, तो आइए फूड चेन की बात करते हैं कि कैसे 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 फूड चेन का बंटवारा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से सुनना, बिल्कुल एकदम आराम से तसल्ली से सेटल डाउन कर जाओ और सुनो इसको ध्यान से। ठीक है, क्या है food chain? It is the sequence of living organism which involves transfer of food energy from one trophic level. Trophic level समझते हो? पहला ट्रॉफिक लेवल जैसे प्रोड्यूसर का हो गया, फिर प्राइमरी कंज्यूमर हो गया, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर हो गया, फिर टॉप कार्निवोर हो गया। तो producer of one trophic level to other is called food chain. ठीक है, इज कॉल्ड फूड चेन। ठीक, कहां से? एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल पे जा रहा है तो उसको हम फूड चेन कहते हैं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ठीक है, किस किस तरह का फूड चेन होता है? तो सबसे पहले अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ फूड चेन की, सबसे पहला, सबसे पहला आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको लिखो बेटा, ठीक है, किसी भी एनसीईआरटी में ये ढंग से नहीं दिया हुआ है, ठीक है। ग्रेजिंग फूड चेन सबसे पहला, ठीक है। Grazing food chain, grazing food chain में क्या आएगा? सब कुछ, producer, consumer, primary consumer, secondary consumer, top carnivore, ये सारे तुम्हारे ग्रेजिंग फूड चेन में आ जाएंगे, ठीक। तो कौन कौन सा आ जाएगा ग्रेजिंग फूड चेन में? तो क्या क्या आ जाएगा? प्राइमरी प्रोड्यूसर, ठीक है, प्राइमरी प्रोड्यूसर क्या हो सकता है? घास वास कुछ भी हो सकता है ना, प्राइमरी प्रोड्यूसर, ठीक है। दूसरा आ जाएगा आपका प्राइमरी कंज्यूमर, या इसको हम सेकेंडरी प्रोड्यूसर भी कह सकते हैं। तीसरा आ जाएगा आपका सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है, सेकेंडरी कंज्यूमर। और चौथा आ जाएगा आपका या तो टर्शरी कंज्यूमर या टॉप कार्निवोर, ठीक है। किसी किसी में टर्शरी कंज्यूमर होता है, किसी किसी में टर्शरी कंज्यूमर नहीं होता। तो जो सबसे ऊपर है that is top carnivore. तो ग्रेजिंग फूड चेन ऐसा फूड चेन है जहां पे सोर्स ऑफ एनर्जी सन है, बहुत सिंपल सा चीज, ठीक है। ग्रेजिंग फूड चेन एक ऐसा फूड चेन है जहां पे सोर्स ऑफ एनर्जी सन है, ठीक है। तो ग्रेजिंग फूड चेन में क्या है कि सोर्स ऑफ एनर्जी, बहुत बच्चे इस पे कन्वर्ट कंफ्यूज कर जाते हैं, सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है? इज सन। तो जहां भी सोर्स ऑफ एनर्जी सन है वो पूरा फूड चेन जो है that is grazing food chain. Clear clear clear? कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? चलो बहुत अच्छा, ठीक है। तो टेरेस्ट्रियल फूड चेन भी आपका आ, इसमें ही आ जाएगा, ग्रेजिंग फूड चेन में आ जाएगा। एक्वाटिक फूड चेन भी आपका ग्रेजिंग फूड चेन में ही आ जाएगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एनसीईआरटी का लिखा हुआ है जो आप लोग मिस कर देते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें लिख लेना, ठीक है। Grazing food chain is the major conduct of, major conduct of क्या? Energy flow in aquatic ecosystem. क्यों भाई? क्योंकि यहाँ पे रेट ऑफ डिकम्पोजिशन स्लो होता है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है, हर बार पूछा जाता है और बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं, तो ठीक है। तो major conduct of energy flow जो ग्रेजिंग फूड चेन में आता है वो एक्वाटिक ecosystem का है, वो एक्वाटिक ecosystem का है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, ये लिख लो। तो पहला फूड चेन हमने देखा ग्रेजिंग फूड चेन। दूसरा फूड चेन है हमारा, इसको हम कहते हैं डेट्रीटियस फूड चेन। दूसरा फूड चेन हमारा है that is detritus food chain. Detritus food chain क्या होगा? ड्राई लिटर से जो डिकम्पोजिशन का प्रोसेस होगा that will be detritus food chain. तो जैसे अगर डेट्रीटियस फूड चेन का लेआउट बनाओगे तो क्या होगा? ड्राई लिटर, या इसको हम कह सकते हैं डेट्रीटियस, ठीक है। डेट्रीटियस से क्या निकला? अर्थवॉर्म, ये हो गया डेट्रीटिवोर, ठीक है। उसके बाद चला गया अर्थवॉर्म को कौन खाएगा? स्पैरो, ठीक है। ये प्राइमरी, आ, ये तुम्हारा आ गया प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है। और उसके बाद स्पैरो को कोई ईगल खा सकता है, तो ये आ गया फैल्कन। तो this is detritus food chain, this is detritus food chain, ठीक है। अगला parasitic food chain. Parasitic food chain या इसको हम ऑक्सिलरी फूड चेन भी कहते हैं, ठीक है। इस पे सवाल आया हुआ है, ऑक्सिलरी फूड चेन भी क्या है? पैरासाइट। तो भैया पेड़, ट्री को खाया हर्बीवोर बर्ड, इसका फ्रूट खाया, और हर्बीवोर बर्ड को पैरासाइट्स खा लिया। मान लो उस पर कोई लाइस आ गया, कोई बग आ गया, कुछ और आ गया, तो वो पैरासाइट्स खा गया। This is parasitic food chain. यहां पे लिख लेना size of organism decreases at higher trophic level, ठीक है। और अगर हम बात करें ग्रेजिंग फूड चेन की, तो ग्रेजिंग फूड चेन में size of organism increases at higher trophic level, ठीक है, usually increases. Grazing food chain में याद रखना size of organisms usually increases at higher trophic level, ठीक है। Size of organism usually increases at higher trophic level, ठीक है। तो these are the type of food chain, ठीक है। अगर इंटरकनेक्शन ऑफ फूड चेन होता है तो उसको हम फूड वेब भी कहते हैं, ठीक है। एक और पॉइंट लिखिए, टर्म आता है जिसको हम कहते हैं फूड वेब। अगर interconnection of different food chain results in formation of food web. क्या कभी कभी तुम देखो ना, जैसे अब जैसे यहाँ पे देखो डेट्रिटियस फूड चेन में क्या हुआ कि अर्थवॉर्म को स्पैरो खा लिया, अब स्पैरो को बर्ड खा लिया, तो अगेन वो क्या हुआ किसी और ecosystem में चला जा रहा है। तो जनरली डेट्रिटियस फूड चेन और ग्रेजिंग फूड चेन का इंटरमिंगलिंग हो जाता है कभी कभी, ठीक है। तो उसको हम फूड वेब कहते हैं, उसको हम फूड वेब कहते हैं, ठीक है। Food web is very important for stability of ecosystem, ताकि कल को मेरा कोई एक कंपोनेंट मिस भी हो गया तो भी मेरा ecosystem स्टेबल रहेगा, ठीक है। तो food web is very important for stability of ecosystem, very important. Food web is important for stability of ecosystem, ठीक है। तो food web is very important for stability of ecosystem. Clear? Clear है, क्लियर है। तो देख लो भैया, तो हमने प्रोड्यूसर देखा था, फिर कंज्यूमर देखा था। तो टेरेस्ट्रियल ecosystem में हर्बेशियस प्लांट तुम्हारा प्रोड्यूसर हो जाएगा, या पेड़ भी तुम्हारा प्रोड्यूसर ही है, जो भी प्लांट फोटोसिंथेसिस करा रहा है वो प्रोड्यूसर है। एक्वाटिक ecosystem में फाइटोप्लैंक्टन तुम्हारा प्रोड्यूसर हो जाएगा। कंज्यूमर्स की बात करोगे तो primary consumer herbivores, secondary consumer जैसे लोमड़ी वगैरह जो प्राइमरी कंज्यूमर को खा रहे हैं, और टॉप कार्निवोर सबको खा रहा है तो टॉप कार्निवोर है, ठीक है। कंज्यूमर्स भी हमने देख लिया। चलिए एक्वाटिक ecosystem में आप देखो तो फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन के बाद जू प्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन के बाद स्मॉल फिश, और स्मॉल फिश के बाद लार्ज फिश, दिख रहा है। तो देखोगे दोनों केस में टेरेस्ट्रियल ecosystem में और एक्वाटिक ecosystem में दोनों में ग्रेजिंग फूड चेन चल रहा है और यहाँ पे क्या हो रहा है कि साइज बड़ा होते जा रहा है ना। तो primary producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer और क्वाटरनरी कंज्यूमर या टॉप कार्निवोर। कहीं टॉप कार्निवोर हो सकता है, सॉरी कहीं टर्शरी कंज्यूमर हो सकता है, कहीं पे टर्शरी कंज्यूमर नहीं भी हो सकता है। तो ये फूड चेन हो गया, ठीक है। तो फूड चेन आप देख लो, ग्रेजिंग फूड चेन का हर बकरी इंसान खा लिया, ठीक है। अब हो सकता है बकरी को शेर खाता, ठीक है, तो भी ये आ जाता, या बकरी को वुल्फ खाता तो भी आ जाता, है ना। तो ये तुम्हारा आ गया ग्रेजिंग फूड चेन, ठीक है। तो in this food chain primary consumer feeds on producer, जैसे घास बकरी ने खाया, ठीक है। डेट्रीटियस फूड चेन में क्या है, in this form of food chain primary consumers dead and decaying matter को खाते हैं। तो प्राइमरी कंज्यूमर इसमें क्या है, अर्थवॉर्म है। प्रोड्यूसर क्या है, ड्राई लिटर, है ना। तो इसमें जो प्रोड्यूसर है that is detritus. Primary consumer क्या है इसमें, अर्थवॉर्म, राइट, ठीक है। तो DFC begins by dead organic matter, ठीक है, फिर उसके बाद उसको डिकम्पोजर्स खा जाते हैं और वो soil में चला जाता है, ठीक है। याद रखिएगा मैंने लिखा हुआ है, in aquatic ecosystem GFC is the major conduct of energy flow and terrestrial ecosystem में DFC is the major conduct of energy flow. क्यों? एक्वाटिक ecosystem में डेट्रिटियस फूड चेन कम काम करता है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमने कर ली, ठीक। तो ये डेट्रिटियस फूड चेन कभी मिल जाता है तो यही at some level detritus food chain may be connected with grazing food chain, तो इसको हम फूड वेब कहते हैं। तो देखो, है ना, तो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे ग्रीन प्लांट इसको रैबिट खाया, तो मतलब आपस में interconnection of food chain है, तो उसको हम फूड वेब कहते हैं, ठीक है। Particular place given in a food chain is called trophic level. जैसे producer, primary consumer, secondary consumer, top carnivore है, तो ये तुम्हारा ट्रॉफिक लेवल है। क्लियर? हमने पूरा कर लिया, किया या नहीं किया बताओ एक बार, कुछ भी ऐसा जो समझ में नहीं आया आपको। चलो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है बेटा, क्लियर है, ठीक, बहुत बढ़िया।
चल अब एक और देखेंगे हम एल्टोनियन पिरामिड या इकोलॉजिकल पिरामिड, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। तो अब देखो, तो डिफरेंट ट्रॉपिक लेवल को अगर हम अरेंज करें तो एक पिरामिड बनाता है, ठीक है। तो जैसे तुम देखो, फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल सबसे नीचे हो गया जो प्रोड्यूसर, सेकंड ट्रॉपिक लेवल में हर्बीवोर्स आ गया, थर्ड ट्रॉपिक लेवल में कार्निवोर आ गया, और फोर्थ ट्रॉपिक लेवल में टॉप कार्निवोर आ गया, ठीक है। ये बेसिक सा चीज़ है जो आपको दिख रहा है, ठीक है, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हम टेन परसेंट लॉ कहते हैं। क्या? The amount of energy decreases at successive trophic level, ठीक है। When an organism dies it becomes dead biomass which is an energy source for decomposers. तो हमेशा क्या है ना, energy can neither be created not destroyed, conservation of energy होता है। तो यही चीज है यहाँ पे। तो क्या है भैया, तो हमेशा याद रखो एक लॉ होता है जिसको हम कहते हैं टेन परसेंट लॉ, लिंडरमैन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। लिखिए टेन परसेंट लॉ बाय लिंडर। क्या बोला कि सक्सेसिव ट्रॉपिक लेवल पे दस परसेंट ही एनर्जी जाता है, इसलिए सबसे ऊपर ट्रॉपिक लेवल पे जो ऑर्गेनिज्म है उसको ज्यादा से ज्यादा खाना पड़ेगा ताकि वो, ताकि वो उस हिसाब से एनर्जी प्रोड्यूस कर पाए। तो हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। तो टेन परसेंट ही जाता है नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे। तो सपोज मान लो, सपोज मान लो कि एक ट्रॉपिक लेवल है, कोई भी एक ट्रॉपिक लेवल है, उसका सिर्फ टेन परसेंट जाएगा, सिर्फ टेन परसेंट जाएगा। इस पे सवाल आता है, ठीक है। तो लिंडर टेन परसेंट लॉ क्या कहता है, लिखिए, the transfer of energy, energy from one trophic level to other is accompanied by a loss of energy, ठीक है। तो कितना एनर्जी ट्रांसफर होता है, ten percent of the total energy is transfer to the next trophic level, ठीक है। Ten percent of total energy is transferred to next trophic level. तो इस पे सवाल आ जाता है, ठीक है। कैसा सवाल आ जाता है, सवाल आ जाएगा तुम्हारा कि एक प्रोड्यूसर है, इसने दस किलो कैलोरी एनर्जी प्रोड्यूस किया, फिर उसके बाद उसको प्रोड्यूसर को गाय ने खाया, गाय को शेर ने खाया, तो शेर और शेर ने कितना एनर्जी, शेर में कितना एनर्जी पहुंचा, तो इस तरह से टेन परसेंट करके तुम निकाल लोगे उसका वैल्यू, ठीक है। अभी कराते हैं इसका, कराते हैं कि कैसे कैसे जाता है, ठीक है।
आइए, तो याद रखिएगा organism at each trophic level rely on lower trophic level for energy, ठीक है। At any one time each trophic level has a set of living mass. तो total biomass at each trophic level is called standing crop, and अगर हम क्वालिटी देखते हैं तो उसको हम स्टैंडिंग स्टेट कहते हैं। क्वालिटी देखते हैं तो हम स्टैंडिंग स्टेट देखते हैं। तो याद रख लो, टोटल बायोमास अगर हम देख रहे हैं, ठीक है, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट का, तो इसको हम कहते हैं standing crop, and total inorganic nutrient देख रहे हैं तो हम इसको कहते हैं स्टैंडिंग स्टेट। दोनों पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिख लीजिएगा, ये भी पीवाईक्यू आया हुआ है, ठीक है। तो आइए, ठीक है, तो biomass of an organism in terms of fresh और ड्राई वेट, हमेशा याद रखना dry weight is more precise. Fresh weight में water कंटेंट वेरी कर सकता है, इसलिए हम ड्राई वेट लेते हैं, ठीक है। In study of grazing food chain याद रखिएगा only 10% of the energy is transfer to each trophic level from lower trophic level, जिसको हम लिंडरमैन का लॉ कहते हैं, ठीक है। न्यूट्रिएंट सर्कुलेट करते रहता है ecosystem में, मैंने बताया था एनर्जी इसी तरह से, ठीक है। तो जीएफसी जैसे खत्म होगा डीएफसी स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो the end of grazing food chain results in start of detritus food chain. तो वो ड्राई लीटर में जाएगा, ड्राई लीटर से एनर्जी फिर ट्रांसफर होकर प्रोड्यूसर में चला जाता है, तो साइकिल चलता रहता है, ठीक है। Solar energy is transfer into chemical energy by plants, ठीक है। चलो, तो यही देखिए, तो सन से गया प्राइमरी प्रोड्यूसर, प्राइमरी प्रोड्यूसर से प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर से टर्शरी कंज्यूमर या टॉप कार्निवोर, ठीक है। और इवेंचुअली ये सब डेट्रिटियस फूड चेन में गया, जो फिर से प्रोड्यूसर के पास चला जाएगा, जो फिर से प्रोड्यूसर के पास चला जाएगा। तो एनर्जी का कंजर्वेशन हो रहा है, एनर्जी का कंजर्वेशन हो रहा है, ठीक है। जब भी हम हायर ट्रॉपिक लेवल पे जाते हैं there is loss of energy in form of heat, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। तो यही देखो एनर्जी देखो कैसे कैसे जा रहा है, एनर्जी देखो कैसे कैसे जा रहा है, क्या है एनर्जी गया 100% था तो फिर 10% गया, 10% का 1% गया, 1% का 0.1% गया। तो मतलब हर बार एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे जा रहे हैं तो 10% ऑफ एनर्जी इज ट्रांसफर्ड, सिर्फ 10% ऑफ एनर्जी इज ट्रांसफर, ठीक है, इसको कहते हैं 10% लॉ ऑफ लिंडमैन। तो इससे सवाल आ सकता है आपको। सपोज मान लो कि मैंने बोला कि प्रोड्यूसर ने 100 किलो कैलोरी एनर्जी प्रोड्यूस किया, ठीक है, और फिर मैंने बोल दिया कि भैया बताओ कि ये जो वुल्फ है इसके पास कितना एनर्जी पहुंचेगा, ठीक है, तो यही आपको करोगे। सो 100 का आ गया यहाँ पे दस, दस किलो कैलोरी, यहाँ पे आ गया 1 किलो कैलोरी, यहाँ पे आ जाएगा 0.1 किलो कैलोरी, है ना। तो इस तरह से तुम इस तरह के सवाल सॉल्व कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन कौन सा ट्रॉपिक लेवल है। हर ट्रॉपिक लेवल पे 10% ही एनर्जी जाएगा। बन जाएगा सवाल या नहीं बनेगा, जल्दी बताओ। बन जाएगा सवाल, बन जाएगा सवाल, बहुत। अब आते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड, या इसको हम एल्टोनियन पिरामिड कहते हैं। लास्ट टॉपिक जो तुम्हारा डिफिकल्ट है, उसके बाद सब मक्खन, ठीक है, उसके बाद फटाफट पढ़ खत्म कर लेंगे, 15 मिनट इसमें लगेगा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद हम लोग फटाफट खत्म कर लेंगे, ठीक है। आइए इकोलॉजिकल पिरामिड लिखो फटाफट फटाफट, इस पे सवाल आता है, ठीक है। आइए, समझने वाली चीज है, इंपॉर्टेंट है, इसको लिखिए फटाफट। इकोलॉजिकल पिरामिड, या इसको हम एल्टोनियन पिरामिड भी कहते हैं। तो अलग अलग तरह का पिरामिड, पिरामिड समझते हो, ट्रॉपिक लेवल के हिसाब से अरेंजमेंट जो है उसको हम इकोलॉजिकल पिरामिड कहते हैं। तो graphical representation of various ecological parameter is called ecological pyramid, ठीक है। कैसा कैसा इकोलॉजिकल पिरामिड होता है, फटाफट सवाल जो आता है तुम्हारा, सबसे पहला पिरामिड ऑफ नंबर, क्या है? पिरामिड ऑफ नंबर। कितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, कितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल हैं, उसको हम कहते हैं पिरामिड ऑफ नंबर, ठीक है। हम सिर्फ डायग्रामेटिकली अभी देखेंगे, फिर रिटर्न कंटेंट बाद में देख लेंगे। पिरामिड ऑफ नंबर की मतलब अगर प्रोड्यूसर सबसे ज्यादा है, फिर उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर उससे कम है, सेकेंडरी कंज्यूमर उससे कम है, टॉप कार्निवोर उससे कम है, तो उसको हम कहते हैं पिरामिड ऑफ नंबर जो है इरेक्ट है, ठीक है। तो पिरामिड ऑफ नंबर अगर देखोगे तो अपराइट किसका किसका हो सकता है, ध्यान से सुनना, अपराइट, अपराइट किसका किसका हो सकता है, किसका किसका अपराइट हो सकता है, कोई भी ग्रेजिंग फूड चेन का अपराइट हो सकता है, एक्वाटिक फूड चेन का अपराइट हो सकता है, दोनों का अपराइट हो सकता है। हो सकता है नहीं कि मान लो कि 100 पेड़ है, 100 पेड़ को खाने वाला 10 डियर होगा और 10 डियर को खाने वाला एक शेर होगा, है ना। तो इसको हम कहते हैं पिरामिड ऑफ नंबर। तो दोनों ग्रेजिंग फूड चेन, तुम्हारा टेरेस्ट्रियल फूड चेन और तुम्हारा किसमें एक्वाटिक फूड चेन में पिरामिड ऑफ नंबर अपराइट हो सकता है। तो लिख लीजिए, तो pyramid of number is upright in ग्रासलैंड ecosystem और pond ecosystem, ठीक है। Pyramid of number is upright in grassland ecosystem और pond ecosystem, ठीक है। दूसरा अगर देखोगे इन्वर्टेड, उल्टा कब होगा? देखो ध्यान से, ग्रासलैंड ecosystem में क्या होगा अगर तुमको समझना है, प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर मान लो पेड़ सबसे ज्यादा होगा, ठीक है, उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर उससे कम होगा और सेकेंडरी कंज्यूमर उससे भी कम होगा, तो ये है अपराइट, ठीक है। अगर प्रोड्यूसर का आबादी कम है, प्राइमरी कंज्यूमर का उससे ज्यादा है, तो इन्वर्टेड हो जाएगा, ठीक है। तो इन्वर्टेड मतलब क्या हुआ? इन्वर्टेड मतलब कि मान लो प्रोड्यूसर का आबादी ज्यादा है, सॉरी, सॉरी प्रोड्यूसर का आबादी कम है और प्राइमरी कंज्यूमर का आबादी ज़्यादा हो सकता है, सेकेंडरी कंज्यूमर का आबादी उससे भी ज़्यादा हो सकता है, तो इसको हम कहते हैं इन्वर्टेड, ठीक है, इन्वर्टेड, ठीक है। तो इन्वर्टेड का एग्जाम्पल हो जाएगा पैरासिटिक फूड चेन। देखो कैसे, देखो कैसे, पेड़ एक है, ठीक है, मान लो एक पेड़ है, एक पेड़ पे खूब सारा पक्षी है और खूब सारे पक्षी पे खूब सारा पैरासाइट है। तो मान लो ये ट्री है, ठीक है, ये बर्ड हो गया और ये पैरासाइट हो गया, तो पैरासाइट का नंबर सबसे ज्यादा है, तो parasitic food chain is inverted in nature, ठीक। तीसरा स्पिंडल शेप भी हो सकता है, स्पिंडल शेप्ड, ठीक है। स्पिंडल शेप कैसा हो जाएगा? स्पिंडल शेप मान लो यही अगेन यहाँ पे अगर ट्री ecosystem देखो, एक पेड़ है, एक पेड़ पे खूब सारे स्पैरो हैं और उन स्पैरो को खाने वाला दो तीन हॉक है। कैसे हो गया स्पिंडल शेप? एक पेड़ है, ठीक है, उसके बाद, उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, स्मॉल बर्ड, और उसके बाद क्या है, लार्ज बर्ड। तो ये किसमें हो सकता है? ट्री ecosystem, ठीक है। तो सवाल आपका आएगा pyramid of number is upright in grassland ecosystem and pond ecosystem, pyramid of number is inverted in parasitic ecosystem and pyramid of number is, uh, spindle shaped in tree ecosystem, ठीक है। ये हो गया पिरामिड ऑफ नंबर। दूसरा आते हैं पिरामिड ऑफ बायोमास।
कैसे है? सबसे पहला अपराइट किसमें किसमें होगा? तुम्हारा टेरेस्ट्रियल फूड चेन में पिरामिड ऑफ बायोमास जो है अपराइट हो जाएगा, है ना। Grassland ecosystem and tree ecosystem, amount of biomass is always more produced by producer. Producer से सबसे ज़्यादा बायोमास होगा। तो जैसे अगर मान लो कि ग्रासलैंड ecosystem की बात करेंगे तो प्रोड्यूसर मतलब ग्रास पकड़ लो, ठीक है, उसके बाद इसको खाया गोट पकड़ लो, और उसके बाद है लायन। तो सबसे कम बायोमास लायन प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। दूसरा इन्वर्टेड, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इन्वर्टेड एक्वाटिक ecosystem में या पॉन्ड के ecosystem में पिरामिड ऑफ बायोमास इन्वर्टेड होता है, ठीक है। एक्वाटिक ecosystem में pyramid of biomass is inverted, सवाल आता है इस पे, ठीक है, ठीक है। और तीसरा आ जाएगा pyramid of energy. Pyramid of energy is हमेशा अपराइट, ठीक है, इस पर कोई एक्सेप्शन नहीं होता, ठीक है। तीसरा आता है pyramid of energy. Pyramid of energy is always upright, का कोई एक्सेप्शन नहीं है, ठीक है। Pyramid of energy is always upright, that is no exception. याद रखें, क्यों? क्योंकि हमेशा कम एनर्जी जाता है ऊपर, है ना, ten percent of the energy जाता है, इसलिए हमेशा पिरामिड ऑफ एनर्जी अपराइट रहेगा। क्लियर? क्लियर है? क्लियर है? आइए फटाफट देखिए। तो the representation of food chain in form of a pyramid is called ecological pyramid, ठीक है। It shows relation between organism at different trophic level, ठीक है। तो first trophic level, second trophic level, third trophic level और फोर्थ ट्रॉपिक लेवल, अलग अलग, ठीक है। Base of pyramid is occupied by producer and उसके बाद ऊपर के लेवल पे टॉप कार्निवोर जाते रहता है, ठीक है। इकोलॉजिकल पिरामिड कैसा कैसा होगा? Pyramid of number, pyramid of biomass and pyramid of energy. Pyramid of number देख लो, है ना, क्या ग्रासलैंड ecosystem का अपराइट है, ठीक है। पिरामिड ऑफ बायोमास देख लो, एक्वाटिक ecosystem का इन्वर्टेड होता है। एक्वाटिक ecosystem का इन्वर्टेड होता है, ठीक है। ग्रासलैंड ecosystem का पिरामिड ऑफ बायोमास भी अपराइट होगा, याद रखिएगा। फॉरेस्ट ecosystem का सबसे ज्यादा बायोमास होता है, इस पे सवाल आया हुआ है। Upright pyramid of number is not formed in forest ecosystem, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों, क्यों नहीं होता upright pyramid of number forest ecosystem में? क्यों नहीं होता upright pyramid of number forest ecosystem में? देखो फॉरेस्ट ecosystem में क्या होता है कि फॉरेस्ट ecosystem में पेड़, पेड़ को अगर नंबर एक मानोगे, एक, तो फॉरेस्ट ecosystem में बहुत सारे पेड़ हैं, तो नंबर ऑफ पेड़ बाय नंबर ऑफ हिरन, नंबर ऑफ हिरन ज़्यादा हो सकता है, तो स्पिंडल शेप्ड होता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फॉरेस्ट ecosystem में पिरामिड ऑफ नंबर जो है ये स्पिंडल शेप्ड होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि a single tree in the forest ecosystem can support a large number of species such as insects and bird. तो the base of pyramid number shows producer will be narrower than primary consumer. तो यही है कि फॉरेस्ट ecosystem में अगर पैरासिटिक फूड चेन देख लोगे तो इन्वर्टेड हो जाएगा, और अगर आप ट्री ecosystem एक एक करके देखोगे तो स्पिंडल शेप्ड होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कंफ्यूज करता है लोगों को, ठीक। पिरामिड ऑफ energy हमेशा अपराइट रहेगा, ये हमने कर लिया। Pyramid of energy is always upright, pyramid of energy is always upright, ये हमने कर लिया, ठीक है। तो याद रखिएगा in most of the ecosystem all pyramids are upright, which means that the producers are more in number and biomass, ठीक है। Pyramid of energy is always upright, ये भी हमने बात कर लिया, ठीक है। Any calculation of energy content number must include all the organism of the trophic level. अब यहाँ पे आते हैं लिमिटेशन ऑफ इकोलॉजिकल पिरामिड, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है इसमें, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, that is limitations of ecological pyramid, of ecological pyramids, ठीक है। क्या क्या लिमिटेशंस है इकोलॉजिकल पिरामिड, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें देखना, ठीक है। पहला पॉइंट कि भैया ये सबको अकाउंट में नहीं ले पाता, बहुत सारे लिमिटेशंस है, मतलब it does not take into account of the same species belonging to different trophic level. एक एग्जांपल देते हैं, पहला एग्जाम, एक एग्जांपल देखो, एक एग्जांपल सपोज मान लो एक इंसान है, ठीक है। अब इंसान तुम क्या खा सकते हो, तुम गोभी भी खा सकते हो, तुम चिकन भी खा सकते हो। अगर तुम गोभी खा रहे हो तो तुम प्राइमरी कंज्यूमर हो, अगर तुम चिकन खा रहे हो तो तुम सेकेंडरी कंज्यूमर हो, बट तुम दोनों पे नहीं रह सकते हो। तुम या तो प्राइमरी कंज्यूमर रह सकते हो या सेकेंडरी कंज्यूमर रह सकते हो। तो ये एक लिमिटेशन इकोलॉजिकल पिरामिड का, ठीक है। फूड वेब कंसिडर नहीं करता, it always assumes a simple food chain ना, फूड वेब कंसिडर नहीं करता, हमेशा जो इसका फूड चेन है that is a simple food chain, ठीक है। डेट्रीटियस फूड चेन को कोई जगह नहीं है, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। Saprophytes and decomposer decomposers are not given any place, ठीक है। सैप्रोफाइट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस बाद में तुम्हारे सवाल सॉल्व करने में भी हेल्प करेगा, एक सवाल देते हैं तुमको, ठीक है। Saprophytes, decomposers and microbes are not given any place in food chain, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान से सुनना, ठीक है। क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, लिखो लिखो क्वेश्चन, इस पे आया हुआ है, लोग कंफ्यूज करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है कि मान लो दस हजार किलो कैलोरी प्लांट ने प्रोड्यूस किया, ठीक है। ह्यूमन के पास, ह्यूमन ने कर्ड खाया, ह्यूमन ने क्या खाया, कर्ड खाया, तो कितना एनर्जी इंसान के पास है, ठीक है। तो होना क्या चाहिए साइकिल, प्लांट से गया, प्लांट से गया किसमें, प्लांट से गया हर्बीवोर में, हर्बीवोर का फर्मेंटेशन ऑफ मिल्क हुआ तो बैक्टीरिया गया, लैब बैक्टीरिया ना, बैक्टीरिया गया, और बैक्टीरिया से मैन में आया या इंसान में आया, ठीक है। तो क्या हुआ था, दस हजार किलो कैलोरी था, तो आइडियली क्या होना चाहिए, दस हजार यहाँ हजार हो जाना चाहिए था, है ना, यहाँ पे सौ हो जाना चाहिए था और यहाँ पे दस आना चाहिए, बट ऐसा नहीं हो रहा, बट ऐसा नहीं हो रहा, है ना। तो क्या एनर्जी आ रहा है, टेन परसेंट, इसका हजार का टेन परसेंट है ना, यहाँ पे मैन में आ जाएगा, ठीक है। तो हम बैक्टीरिया को कंसिडर नहीं करेंगे, हम बैक्टीरिया को कंसिडर नहीं करेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। तो bacteria is not considered a part of food chain, ठीक है। Bacteria is not considered as food chain. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में आप रखिए, ठीक है। चलो अब आते हैं, अब सब कुछ इजी है, अब यहाँ इसके बाद अब मक्खन है तुरंत फटाफट खत्म कर लेंगे, ठीक है, ठीक है। अब फंक्शनल लेवल, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे देखो, a functional level is not a species as such is represented by a trophic level, ठीक है। A single species may occur at more than one trophic level at the same ecosystem at the same time, ये बता दिया आपका ना। स्पैरो मान लो इंसेक्ट खा रही है तो सेकेंडरी कंज्यूमर है, स्पैरो मान लो सीड खा रही है तो प्राइमरी कंज्यूमर है, ये हमने किया है, ठीक है। चलिए अब लिमिटेशन ऑफ इकोलॉजिकल पिरामिड लोग बनाया ही था, बेकार लिखा मैंने, ठीक है। Simple food chain and even though saprophyte plays an important role they are not included in food chain. तो हम एक से ज़्यादा ट्रॉफिक लेवल में एक स्पीसीज को नहीं रखते हैं, फूड वेब नहीं कंसिडर करते हैं और डेट्रीटियस फूड चेन को नहीं कंसिडर करते हैं इन इकोलॉजिकल पिरामिड, ठीक है। अब आते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन कैसे बना है ना, कैसे इवॉल्व किया ecosystem, ठीक है। तो सबसे पहले कंपोनेंट्स क्या क्या है, पाइनियर स्पीसीज जो सबसे पहले फॉर्म हुआ, सेरल कम्युनिटी जो बीच के हैं, और climax community that is the last stable community, ठीक है। तो क्या होता है इन इकोलॉजिकल सक्सेशन, सक्सेशन मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद आया, ठीक है। Certain species invade an area and rise in number while other decrease, diminish and becomes extinct. तो इसको हम कहते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन, ठीक है। तो जैसे हम पाइनियर स्पीसीज से क्लाइमैक्स कम्युनिटी के तरफ चलेंगे तो बायोमास बढ़ता जाएगा, ठीक है। जैसे हम पाइनियर स्पीसीज से क्लाइमैक्स कम्युनिटी की तरफ चलेंगे तो बायोमास बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो पाइनियर स्पीसीज क्या हो सकता है? Pioneer species are those species that invade a barren area, ठीक है। तो अगर मान लो पानी में हो रहा है तो इसको हम कहेंगे हाइड्रोसेरे, अगर रॉक पे हो रहा है तो उसको हम कहेंगे लिथोसेरे, पत्थर पे हो रहा है, और अगर सूखा पे है तो उसको हम कहेंगे जीरो सेरे, ठीक है। ठीक। सब मिलके कोशिश करेगा मीजिक कंडीशन में आने का, स्टेबल कंडीशन में। इवेंचुअली सब मिलके कोशिश करेगा कि मीजिक कंडीशन में आए, मतलब मीजोफाइट्स की तरह काम करे, soil बनाए, ठीक है। तो ये सब मिलके कोशिश करेगा मीजिक कंडीशन में आने का, ठीक है। तो सेरे क्या है? A sere is the whole sequence of communities that evolve over time in a given location, ठीक है। जैसे फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन से फिर फ्लोटिंग वाया, तो वो सारा सेरल कम्युनिटी है, चेंज होता गया, चेंज होता गया, ठीक है। क्लाइमैक्स कम्युनिटी क्या हुआ? लास्ट स्टेबल कम्युनिटी जो है उसको हम क्लाइमैक्स कम्युनिटी कहते हैं, ठीक है। तो there is a change in species diversity and increase in number of species and total biomass is observe. तो जैसे जैसे प्रोग्रेस करता जाएगा, सक्सेशन होता जाएगा और हम क्लाइमेक्स की तरफ जाएँगे तो नंबर ऑफ स्पीसीज और अमाउंट ऑफ बायोमास दोनों बढ़ेगा। तो याद रखिएगा जितना ज्यादा नंबर ऑफ स्पीसीज है उतना स्टेबल ecosystem है। याद रखिएगा अगर नंबर ऑफ स्पीसीज ज्यादा है तो ecosystem स्टेबल है, अगर नंबर ऑफ स्पीसीज ज्यादा है तो ecosystem मेरा जो है वो स्टेबल है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यही देखो, तो पाइनियर स्पीसीज अगर मान लो लिथोसेरे का देखें तो लिथोसेरे में क्या हो रहा है, बेयर रॉक, फिर लाइकेंस, फिर छोटे छोटे प्लांट, फिर ग्रास, फिर बड़े ग्रास और फिर पेड़, है ना। तो ये हो गया सक्सेशन ऑफ लिथोसेरे। अगर दो प्लांट का उसका देखें, प्लांट का देखें, इसका हाइड्रा सक्सेशन देखें, पानी में देखें तो पानी में ये वाला आ जाएगा। तो पहले कहाँ गया, अच्छा यहाँ पे आप अभी देख लेते हैं अभी, ठीक है। water का अगर देखें तो water का कैसे है, फाइटोप्लैंक्टन, फ्री फ्लोटिंग एंजियोस्पर्म्स, फिर रूटेड हाइड्रोफाइट्स, फिर ग्रास और उसके बाद फिर टॉल ट्री आ जाता है, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या है, water का सक्सेशन, ठीक है। एक चीज और होता है जिसको हम कहते हैं सेकेंडरी सक्सेशन। प्राइमरी सक्सेशन अगर मान लो कुछ नहीं था, उसके बाद जो सक्सेशन हुआ उसको हम प्राइमरी सक्सेशन कहते हैं, ठीक है। बट अगर मान लो कि एक क्रॉप लैंड था या एक फॉरेस्ट था, उसको काट दिया गया, उसके ऊपर फिर से जो सक्सेशन होता है उसको हम कहते हैं सेकेंडरी सक्सेशन। तो याद रखिएगा secondary succession also occurs in land where existing species has been wiped out completely, जैसे has can be destroyed by fire, natural calamity और कोई और फैक्टर। तो याद रखिए rate of secondary succession is higher than compare to primary succession, ठीक है। तो growth of species in secondary succession is higher, species का ज्यादा स्पीसीज ग्रो करेंगे सेकेंडरी सक्सेशन में, ठीक है। तो the invading species in succession depends on certain factors, क्या क्या है, soil, availability of water and all, ठीक है। Changes in vegetation impact animal food and shelter in the process of succession. तो जितना ज्यादा वेजिटेशन बढ़ता जाएगा उतना ज्यादा एनिमल्स आते जाएँगे, उतनी ज्यादा स्पीसीज डाइवर्सिटी होते जाएगी, ठीक है। नेचुरल और human disturbances might cause a seral shift to earlier stage. यही है कि अगर मान लो कि एंथ्रोपोजेनिक एक्शन हो रहा है या कोई नेचुरल डिस्टर्बेंस हो जा रहा है तो उसके कारण हो सकता है कि जो सेरल कम्युनिटी का प्रोग्रेस हो रहा है वो प्रोग्रेस रुक जाएगा। बेसिक सी चीज है, ठीक है। ये एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, सेकेंडरी सक्सेशन का रेट हमेशा प्राइमरी सक्सेशन के रेट से बहुत ज्यादा होगा, ठीक है।
चलो बढ़िया, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलो आइए अब आते हैं सक्सेशन ऑफ प्लांट देखते हैं। सक्सेशन ऑफ प्लांट कैसा कैसा है भैया? तो हाइड्रा सक्सेशन अगर पानी में हो रहा है, जीरा सक्सेशन अगर जमीन पे हो रहा है, ठीक है, दोनों आएगा म्यूजिक कंडीशन में, जो मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, दोनों आएँगे म्यूजिक कंडीशन में, ठीक। प्राइमरी सक्सेशन जैसे अगर बेयर रॉक पे है तो दैट इज लाइकेंस, ठीक है, अगर पानी में है तो फाइटोप्लैंक्टन, ठीक है, तो ऐसे आ गया। तो देखो स्मॉल प्लांट ब्रायोफाइट्स आया, उसके बाद हायर प्लांट और उसके बाद फॉरेस्ट आ गया। तो इवेंचुअली क्लाइमेक्स कम्युनिटी फॉरेस्ट आ जाता है, और फॉरेस्ट या क्लाइमेक्स कम्युनिटी ज़्यादा स्टेबल रहता है और बहुत सालों तक बदलता नहीं है। तो यही लैंड पे भी देख लिया हमने, water पे भी देख लिया। तो यही प्राइमरी सक्सेशन और सेकेंडरी सक्सेशन का हमने डिफरेंस बता दिया। अगर न्यूली फॉर्म्ड लैंड है या जैसे मॉल्टन लावा है, लावा, तो उस पर जो सक्सेशन है वो प्राइमरी सक्सेशन है। अगर डिफॉरेस्टेड लैंड है या कोई जंगल आग में आग लग गया था तो सेकेंडरी सक्सेशन है। तो it occurs in location where they have never been any living organism. It occurs after existing species that has perished in a given area, ठीक है, जैसे freshly cooled lava, bare rock और रिसेंटली फॉर्म्ड पॉन्ड और रिजर्वायर, एबैंडन्ड फार्मलैंड, बर्न्ड और चॉप्ड वुड एंड फ्लडेड रीजन। तो ये सब सेकेंडरी सक्सेशन हो गया, ठीक है। Natural process must provide soil, यहाँ पे कुछ soil पहले से प्रेजेंट है इसलिए जो रेट ऑफ सक्सेशन है यहाँ पे ज्यादा होता है, ठीक है। तो यही देखो, अगर सेकेंडरी सक्सेशन देखोगे तो सेकेंडरी सक्सेशन में क्या हुआ, आग लगा, फॉरेस्ट खत्म हो गया, तो सीधे यहाँ पे लाइकेंस वाइकेंस ग्रो नहीं कर रहा, यहाँ सीधे घास हुआ, घास से पेड़ हुआ और पेड़ से फिर फॉरेस्ट आ गया, ठीक है। तो सेकेंडरी सक्सेशन हमेशा जल्दी हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं साइकिल पे। साइकिल, कार्बन साइकिल, तुम्हारा नाइट्रोजन साइकिल और फास्फोरस साइकिल, ठीक है। कार्बन साइकिल हम लोग उधर पढ़ते हैं फोटोसिंथेसिस में, नाइट्रोजन साइकिल हम लोग पढ़ते हैं किसमें, नाइट्रोजन साइकिल हम लोग पढ़ते हैं मिनरल न्यूट्रिशन में। अभी जो हम साइकिल पढ़ेंगे that is, that is, that is phosphorus cycle, ठीक है। तो साइकिल ऑफ वेरियस न्यूट्रिएंट क्या, the standing state refers to the amount of nutrient such as carbon, nitrogen, phosphorus. तो अगर इनऑर्गेनिक है तो उसको हम स्टैंडिंग स्टेट कहते हैं, ठीक। तो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग की बात कर रहे हैं। न्यूट्रिएंट साइकिलिंग में कौन कौन सा साइकिलिंग है, पहला जो हम देखेंगे गैसियस साइकिल और सेडिमेंट्री साइकिल। गैसियस साइकिल में हो गया नाइट्रोजन, कार्बन, सेडिमेंट्री साइकिल में सल्फर और फॉस्फोरस हो गया, ठीक है। तो बेसिकली इस चैप्टर में जो हमको साइकिल देखना है दैट इज फॉस्फोरस साइकिल, ठीक। कार्बन साइकिल देख ही लो, कार्बन साइकिल में क्या ही है, कुछ नहीं होता। एटमॉस्फेयर है, ऑर्गेनिज्म है, ओशन है, फॉसिल फ्यूल है, यहाँ ये सब सोर्स ऑफ कार्बन है, ठीक है। एटमॉस्फेयर में सबसे कम होता है, organism 49% of dry weight mass, ठीक है, and fossil fuel 71% dissolve carbon that regulate the atmospheric carbon dioxide. तो इंपॉर्टेंट नहीं है, कार्बन साइकिल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक पॉइंट आता है जो कार्बन साइकिल का इंपॉर्टेंट है कि कितना परसेंट हम फोटोसिंथेसिस से फिक्स करते हैं, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो photosynthesis fixes four into ten to power thirteen K G of carbon in biosphere per year, इस पे सवाल आता है, ठीक है। Through respiration a significant amount of carbon is release in the environment as carbon dioxide, ठीक है। Carbon dioxide is also release by decomposers, ठीक है। Other causes of carbon dioxide release can be burning of wood, combustion of organic matter, fossil fuel, etcetera etcetera, ठीक है। बचपन से पढ़ते आ रहे हो कार्बन साइकिल, इतना भावुक होने की जरूरत नहीं है। सवाल कहां से आएगा? सवाल यहां से आएगा कि photosynthesis fixes four into ten to power thirteen K G of carbon. आगे तो यही कार्बन साइकिल है, देख रहे हो, है ना। फोटोसिंथेसिस से कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन हुआ, रेस्पिरेशन से कार्बन डाइऑक्साइड निकल गया, ठीक है, क्लियर। अगला आते हैं phosphorus cycle. Phosphorus sedimentary cycle का पार्ट है। Phosphorus is found in various forms in environment and is utilized in different ways, ठीक है। It is a constituent of nucleic acid, phosphorus चाहिए होता है ना तुम्हारा न्यूक्लियोटाइड्स में, ठीक है। बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड का बना होता है एंड सेल्यूलर एनर्जी ट्रांसफर, ठीक है। तो देखो फॉस्फोरस का रिजर्वायर रॉक, समंदर एंड soil, यहाँ पे फॉस्फोरस मिल जाता है। ये साइकिल आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ये साइकिल आपके एनसीईआरटी में दिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट साइकिल है। तो क्या है भैया, रॉक के मिनरल से वेदरिंग होता है, soil में आता है, ठीक है, soil से प्रोड्यूसर में जाता है, प्रोड्यूसर को कंज्यूमर खाता है, उसके बाद उसका डेट्रिटियस होता है, डेट्रिटियस से फिर से soil सॉल्यूशन में चला जाता है। तो ये साइकिल होता रहता है फॉस्फोरस साइकिल में, ठीक है। Phosphate dissolve the soil solution and are absorbed by plants when rocks are weathered. Herbivores and other animal acquired it through plant, ठीक है। And phosphate stabilizing bacteria break down the waste atoms and dead organism releasing phosphorus. तो यहाँ पे जो डेट्रिटियस है, यहाँ पे इसका जो डिकम्पोजिशन होगा, इसके डिकम्पोजिशन से क्या होगा, इसके डिकम्पोजिशन से यहाँ पे soil सॉल्यूशन में फॉस्फोरस का क्वांटिटी बढ़ जाएगा, soil सॉल्यूशन में फॉस्फोरस का क्वांटिटी बढ़ जाएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो कार्बन साइकिल और फॉस्फोरस साइकिल में देख लो, कार्बन साइकिल आपका गैसियस साइकिल है, फॉस्फोरस साइकिल आपका सेडिमेंट्री साइकिल है, ठीक है। तो respiratory release of carbon into atmosphere is carbon cycle, no respiratory release of phosphorus into the atmosphere, है ना, कोई गैसियस रिलीज नहीं हो रहा तो इसलिए सेडिमेंट्री साइकिल है, ठीक है। अब आते हैं लास्ट टॉपिक जो है आपका आज का, दैट इज ecosystem सर्विसेज, ठीक है। ecosystem सर्विसेज में भी एक ही सवाल आता है, कॉन्स्टांजा चचा का कहानी आता है और कुछ नहीं आता, ठीक है। तो the products of ecosystem processes are called ecosystem services. जो ecosystem का पूरा प्रोसेस है उसको हम ecosystem सर्विसेज कहते हैं, ठीक है। कितना कितना यूज होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है।
ecosystem सर्विसेज से क्या क्या मिलता है हमको? हवा हमारा प्यूरिफाई हो जा रहा है, ठीक है, क्रॉप्स का पॉलिनेशन हो रहा है क्योंकि इंसेक्ट्स हैं वगैरह हैं, ठीक है, एस्थेटिक वैल्यू दिखने में सुंदर लग रहा है, है ना, पेड़ पौधा रहता है कितना सुंदर लगता है, ठीक है, एंड वाइल्ड लाइफ को जगह मिल रहा है जिससे हमारी बायोडाइवर्सिटी कंजर्व रहती है, ठीक है। किसने प्राइस टैग लगाया था? Robert Costanza and his colleague ने प्राइस टैग लगाया था। कितना प्राइस टैग लगाया था? 33 ट्रिलियन डॉलर पर ईयर का प्राइस टैग लगाया था, ठीक है, which is nearly twice as the world GNP, that is 18 trillion dollar, ठीक है। क्या क्या सर्विसेज हैं, क्या क्या सर्विसेज हैं, क्या क्या सर्विसेज हैं? Other services such as recreational nutritioning each contribute to less than 10% और वाइल्ड लाइफ हैबिटेट का 6% है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ हैबिटेट का 6% है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको लिख लीजिए। क्या हुआ इसमें लिख लो, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है ना, इसका लिख लो लास्ट पॉइंट, ठीक है। soil फॉर्मेशन का है 50%, ठीक है, न्यूट्रिएंट cycling का है लेस देन 10%, क्लाइमेट रेगुलेशन का है 6% और हैबिटेट फॉर वाइल्ड लाइफ का है 6%, ठीक है।